हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं शुभम पुरोहित, आपका geography एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। Magnet brains जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हम लोग कक्षा बारहवीं की बुक जिसका नाम है Bharat log aur arthvyasastha, इस बुक का सेकंड चैप्टर पढ़ रहे थे जिसका नाम था मानव बस्तियां। ये चैप्टर हम लोगों ने बहुत अच्छे से कंप्लीट कर दिया था। इस चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद हम लोगों ने एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, एमसीक्यूज और एमआईक्यूज क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लिए थे। लेकिन आप लोगों की डिमांड होती है सर कोई एक ऐसी वीडियो बना दीजिए जो एक भले ही थोड़ी सी लंबी वीडियो है लेकिन एक ही वीडियो में हमें सारी इंफॉर्मेशन इस चैप्टर से रिलेटेड पता चल जाए। तो वन शॉट वीडियो ये वाली होने वाली है जिसमें हम लोग मानव बस्तियां इस वाले चैप्टर को बहुत अच्छे से जो है समझने वाले हैं। अगर मैं अगर आप लोगों ने इससे जो चैप्टर से संबंधित जो हम लोगों ने स्लॉट्स में वीडियो निकाली थी वो नहीं देखी है तो आप वो भी देख सकते हैं। और अगर आप लोगों के पास एग्जाम का प्रेशर हो तो इस वीडियो को आप लोग बहुत अच्छे से देख सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और किसी भी तरीके का कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए हम लोग जो है complete chapter revision, इस जो चैप्टर है मानव बस्तियों का, ये वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए इसमें हम लोगों को पढ़ना क्या होता है मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया। इस चैप्टर में हम लोगों को ग्रामीण बस्तियों के प्रकार के बारे में पढ़ना होता है। हमें पता है कि भारत जो है गांव का देश है, तो गांव का देश है, गांव में लोग रहते हैं तो किस प्रकार से बसे रहते हैं उसे हम लोग बोलते हैं ग्रामीण बस्तियां। तो ग्रामीण बस्तियों के टाइप्स हम लोगों को आगे इसमें देखना है चैप्टर में। इसमें हमें नगरीय बस्तियों के बारे में देखना है कि नगरीय क्षेत्रों में बस्तियां किस प्रकार होती हैं, और इस चैप्टर में हमें भारत में नगरीकरण के बारे में समझना है कि भारत में नगरीकरण किस तरीके से आगे बढ़ा और वहां से होते हुए आज हम लोग जो है स्मार्ट सिटीज के कॉन्सेप्ट तक पहुंच चुके हैं। तो आज जो है स्मार्ट सिटीज महानगर, मेगा नगर तक जो है भारत में विकसित हो चुके हैं। तो आज हमें जो है इन तीन टॉपिक्स के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ना है। एक एक डाउट आपके क्लियर जो है वो हो जाएंगे। फिर भी किसी तरीके का कोई समस्या हो आप लोग बेहिचक कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। चूंकि चैप्टर का नाम ही मानव बस्ती है तो सबसे पहले मानव बस्ती का मतलब क्या होता है वो तो समझ लें। मानव बस्ती का मतलब क्या होता है कि किसी भी प्रकार और आकार के घरों का संकुल, ठीक है, किसी भी प्रकार, कोई भी टाइप हो सकता है और कोई भी आकार मतलब शेप जो है उसका कोई भी हो सकता है। तो किसी भी आकार और प्रकार का घरों का संकुल जिसमें मनुष्य रहते हैं, इस उद्देश्य के लिए जो लोग मकानों और अन्य इमारतों का निर्माण करते हैं और अपने आर्थिक पोषण आधार के लिए कुछ क्षेत्र पर स्वामित्व रखते हैं। अब देखिए होता क्या है, पहली बात तो आप लोगों को याद रखना, किसी भी आकार और प्रकार, टाइप भी कोई सा हो सकता है और शेप भी जो है या उसका साइज जो है वो कुछ भी हो सकता है। ऐसे मकानों का संकुल जिसमें लोग रहते हैं, मनुष्य रहते हैं और अपना जीवन यापन, खासकर जीवन यापन वो कैसे करते हैं, हो सकता है कोई व्यक्ति जो है वो खेती बाड़ी कर रहा हो, कोई पशुपालन कर रहा हो, तो अपना कुछ ना कुछ व्यवसाय तो करेगा ही ना पेट पालने के लिए, तो उसको हम लोग बोलते हैं मानव बस्ती उस जगह को।
अतः बस्ती की प्रक्रिया में मूल रूप से लोगों के समूहन और उनके संसाधन आधार के रूप में क्षेत्र का आवंटन सम्मिलित होता है। मतलब बस्ती में होता क्या है कि मूल रूप से लोगों का समूहन, मतलब ग्रुप होता है। पहली बात तो समूह को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रुप होता है। तो समूह के आधार पर लोग इकट्ठे होते हैं या फिर संसाधन जहां पर मिलते हैं वहां पर लोग इकट्ठे हो जाते हैं। जैसे कि मान लीजिए कहीं पर पानी मिल रहा हो या जहां पर जहां पर खनिज मिल रहा हो, लोग क्या करेंगे, समूह बनाकर वहां पर रहने लगेंगे। तो ये बेसिकली मतलब होता है human settlement या फिर मानव बस्ती का। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वाली स्लाइड बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। एक एक स्लाइड बहुत अच्छे से बारीकियों के साथ हम लोग समझते हुए आगे बढ़ेंगे। कोई भी डाउट होता है आप लोग तुरंत जो है पूछ सकते हैं। नेक्स्ट चीज क्या है कि बस्तियां आकार और प्रकार में भिन्न हो सकती हैं। भाई कोई बस्ती बड़ी है, कोई बस्ती छोटी हो सकती है, ये तो हमें पता ही है। उनका परिसर एक पल्ली से लेकर, पल्ली का मतलब अभी आप लोगों को क्लियर ना हो रहा होगा, लेकिन अभी आप समझ लीजिए, एक पल्ली मतलब मान लीजिए छोटा सा क्षेत्र। तो ये बस्तियां जो होती है वो एक पल्ली से लेकर कैसी हो सकती है, महानगर के साइज तक हो सकती हैं। आकार के साथ बस्तियों के आर्थिक अभिलक्षण और सामाजिक संरचना बदल जाती है। भाई छोटी बस्ती है तो हो सकता है उसका आर्थिक व्यवसाय, उस बस्ती का आर्थिक व्यवसाय अलग हो सकता है, खेती बाड़ी कर रही हो। बड़ी बस्ती है तो हो सकता है वो किसी उद्योग में जो बड़ी बस्ती संलग्न हो, तो आर्थिक व्यवसाय अलग हो सकता है, सामाजिक जो संबंध है वो अलग होते हैं। जैसे कि मान लीजिए छोटी बस्ती होती है ना, तो वहां पर लोगों की जान पहचान सभी से हो जाती है और बहुत अच्छे से प्रगाढ़ संबंध लोगों के होते हैं और संबंध जो होते हैं वो अनौपचारिक होते हैं, मतलब ऐसा नहीं कि फॉर्मेलिटी हो गई, लेकिन जैसे जैसे साइज जो होता है बड़ा होता जाता है, जिस तरीके से नगरों में साइज बड़ा हो जाता है, संबंध जो है वो इनफॉर्मल नहीं रहते, formal, good evening, good afternoon और गुड मॉर्निंग तक ही सीमित हो जाते हैं। और साथ ही बदल जाते हैं पारिस्थितिकी और प्रौद्योगिकी। अब भाई जैसे जैसे बस्ती का आकार बढ़ता है, लोग आते हैं, ज्यादा रहते हैं, तो वहां की पारिस्थितिकी, पर्यावरण भी, एनवायरनमेंट भी चेंज हो जाएगा। भाई गांव में एनवायरनमेंट रहेगा, बहुत खुशनुमा माहौल रहता है रहता है, आप लोगों को पता ही है। लेकिन शहरों में क्या है, शहरों की पारिस्थितिकी या इकोलॉजी जो होती है वो बिल्कुल अलग होती है एकदम, या तो गंदगियां बहुत ज़्यादा होंगी, प्रदूषण बहुत ज़्यादा होगा। तो ये कुछ नगरीय बस्तियों के, हालांकि सभी की बात नहीं कर रहा हूँ, कुछ नगर बहुत अच्छे से साइंटिफिकली बसे हुए हैं, तो कुछ में हमें हौच-पौच देखने को मिलती है। जैसे कि दिल्ली की हम बात करें, मुंबई की बात करें, कितना ज़्यादा ट्रैफिक है। नहीं, कुछ नगर बहुत अच्छे से बसे हुए हैं बिल्कुल साइंटिफिकली, जैसे कि हम लोग बोले चंडीगढ़, चंडीगढ़ बहुत अच्छे से बसा हुआ है। अब देखिए प्रौद्योगिकी भी अलग हो जाती है समय के साथ, गाँव में टेक्नोलॉजी अलग होती है, शहरों में, नगरों में टेक्नोलॉजी अलग होती है। अगर हम बस्तियों की बात करें, बस्तियाँ छोटी और विरल रूप से लेकर बड़ी और संकुलित अवस्था में हो सकती हैं। बस्तियाँ जो होती हैं, मैंने आप लोगों को बताया, छोटी भी हो सकती हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, पल्ली, तो छोटी बस्ती भी हो सकती है और विरल रूप में भी लोग बसे हो सकते हैं। विरल मतलब दूर दूर लोग जो है बहुत पास ना बसे हो, थोड़ा दूर दूर सेटलमेंट हमें देखने को मिलता है। बल्कि छोटी और विरल तो हो ही सकती है, मतलब बड़ी भी हो सकती है और कैसी हो सकती है, संकुलित, मतलब लोग बहुत ज्यादा सघनता के साथ पास पास भी रह सकते हैं। विरल रूप से अवस्थित छोटी बस्तियां जो कृषि एवं अन्य प्राथमिक क्रियाकलापों में विशेषता प्राप्त कर लेती हैं, गांव कहलाती हैं। मतलब छोटी छोटी बस्तियां, छोटी छोटी बस्तियां जहां पर लोग रहते हैं और मेन काम उनका क्या रहता है, खेती और पशुपालन। अगर मेन काम रहता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, गांव। भाई गांव में अधिकतर लोग कौन रहते हैं, वही ना जो प्राथमिक क्रियाओं में संलग्न होते हैं या फिर खेतीबाड़ी करते हैं।
दूसरी ओर कम किंतु बड़े अधिवास द्वितीयक और तृतीयक क्रियाकलापों में विशेषीकृत होते हैं। दूसरी ओर क्या होता है, जो बड़े जो जो नगर होते हैं या बड़े जहां पर बस्ती होती है वहां पर अधिकतर लोग प्राथमिक क्रियाएं मतलब खेतीबाड़ी और पशुपालन नहीं करते। क्या करते हैं, या तो वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में होते हैं, मतलब ऐसे सेक्टर्स में जहां पर कुछ ना कुछ जो है चीज बन रही हो, जिसे हम विनिर्माण बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग, अगर सोशल साइंस की लैंग्वेज में हमसे बोले विनिर्माण, इंग्लिश में बोलेंगे मैन्युफैक्चरिंग। तो नगरों में जो मुख्य व्यवसाय होता है वो प्राथमिक क्रियाएं या पशुपालन नहीं होता, वो होता है द्वितीय क्रियाकलाप, जिसे हम सेकेंडरी सेक्टर बोलते हैं, जो कि मैंने आप लोगों को उदाहरण के थ्रू बताया मैन्युफैक्चरिंग। या फिर नगरों में लोग जो होते हैं वो तृतीय क्रियाकलापों में संलग्न होते हैं, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं टर्शियरी सेक्टर, जिसका उदाहरण है सेवाएं। क्या जैसे बोलते हैं सेवाएं, जैसे कि मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं तो ऑब्वियसली मैं किसी गांव में, गांव से तो नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं किसी शहर से आप लोगों के लिए जो है ये सर्विसेज लेकर आया हूं। मतलब कि मैं कौन से सेक्टर में लगा हुआ हूं, मैं हूं टर्शरी सेक्टर में। तो द्वितीयक, तृतीयक और प्राथमिक सेक्टर का जो वर्गीकरण है उदाहरण के थ्रू मैंने आप लोगों को बता दिया है, फिर भी समझ नहीं आता है तो आप लोग पूछ सकते हैं, हालांकि मैं दो तीन बार ये चीज क्लियर कर चुका हूं। तो नगरीय बस्तियों का जो मुख्य व्यवसाय होता है, जो मुख्य क्रियाकलाप जो होता है, वो द्वितीयक और तृतीयक व्यवसायों में वहां पर जो लोग होते हैं वो संलग्न होते हैं। उम्मीद करता हूं ये वाली स्लाइड आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ग्रामीण और नगरीय बस्तियों में आधारभूत अंतर निम्नलिखित है। अगर मैं बात करूं ग्रामीण बस्ती की और नगरीय बस्तियों की, तो ये बहुत सारी चीजें तो आप लोगों ने देखी हुई होती है, लेकिन जब हम एग्जाम एग्जाम की बात करते हैं ना कि एग्जाम में लिखने को आ जाए कि नगरीय बस्ती और ग्रामीण बस्ती, तो अंतर याद नहीं होता। मेन अंतर समझ लेते हैं चलिए कि ग्रामीण बस्तियों में और नगरीय बस्तियों में मुख्य अंतर या डिफरेंस जो होता है वो क्या होता है। ग्रामीण बस्तियां अपने जीवन का पोषण अथवा आधारभूत आर्थिक आवश्यकताओं की पूर्ति भूमि आधारित प्राथमिक क्रियाकलापों से करती हैं। भाई ग्रामीण बस्तियों का जो मेन जो होता है, मतलब मैं उद्देश्य बताऊं या फिर मैं क्रियाकलाप बताऊं, तो गांव में लोग जो है अधिकतर ऐसे काम करते हैं जो भूमि आधारित हों, जैसे कि मुख्यतः खेतीबाड़ी या फिर हम लोग बात कर सकते हैं पशुपालन। जबकि नगरीय बस्तियां एक और कच्चे माल के प्रक्रमण प्रक्रमण को तैयार करने के विनिर्माण और दूसरी ओर विभिन्न प्रकार की सेवाओं पर निर्भर करती हैं। तो नगरीय बस्तियों का मुख्य काम जो होता है खेतीबाड़ी नहीं होता, क्या होता है वो कच्चे माल के प्रक्रमण और तैयार माल के विनिर्माण, मतलब कच्चे माल को जो है वहां पर लाया जाता है और दूसरी बात तैयार माल को जो है वहां पर विनिर्मित किया जाता है, इसके मतलब मैन्युफैक्चरिंग की जाती है कुल मिलाकर। और दूसरी ओर विभिन्न प्रकार की सेवाओं पर निर्भर रहते हैं कौन, नगर। तो नगरों में जो होते हैं वो बहुत सारी सेवा, जैसे बेंगलोर की अगर मैं बात करूं तो बेंगलोर कोई खेतीबाड़ी के लिए तो फेमस है नहीं, बेंगलोर सर्विसेज सेक्टर के लिए या आईटी सेक्टर के लिए जो है बहुत ज्यादा जो है फेमस है। अब बेंगलोर प्राथमिक सेक्टर के लिए तो फेमस नहीं, तो बेंगलोर जो है वो पहली बात तो ग्रामीण बस्ती नहीं है, नगरीय बस्ती है। अब वहां का नगरीय बस्ती है तो मुख्य जो व्यवसाय है वो क्या है, द्वितीयक या तृतीयक सेक्टर, खासकर टर्शरी सेक्टर बेंगलोर की मुख्य विशेषता है। ये उदाहरण है।
नगर आर्थिक वृद्धि के नोड के रूप में कार्य करते हैं। नगरों की मुख्य विशेषता ये होती है कि वो जो है इकोनॉमिक ग्रोथ के इंजन होते हैं नगर, अगर मैं बात करूं, और न केवल नगर निवासियों को बल्कि अपने पृष्ठभूमि की ग्रामीण बस्तियों को भी भोजन और कच्चे माल के बदले वस्तुएं और सेवाएं प्रदान करते हैं। भाई नगरों में चीजें कहां से आती है, पहली चीज तो आप मुझे ये बताइए, नगरों में चीजें कहां से आती है। फॉर एग्जाम्पल एक ही एग्जाम्पल के थ्रू बता देता हूं। भाई नगर है, मान लो एक नगर है जिसका नाम है मान लो गांधीनगर, या मैं बात करूं अहमदाबाद, सपोज करो मैं अहमदाबाद की बात कर रहा हूं, अहमदाबाद के आसपास जो है गांव से क्या आएगा, दूध आएगा। तो नगरों को जो सेवाएं प्रोवाइड की जाती हैं वो कहां से प्रोवाइड की जाती हैं, वो गांव से प्रोवाइड की जाती हैं, खासकर रॉ प्रोडक्ट या कच्चा माल। तो गांव से क्या आया अहमदाबाद में, दूध आया। अब दूध से मान लीजिए अहमदाबाद में एक फैक्ट्री लगी है, अहमदाबाद के पास एक फैक्ट्री है मान लो अमूल, वहां से अमूल की चॉकलेट या अमूल का दूध का पैकेट, या ऐसा हो सकता है अमूल का मठा, या कुछ भी हो सकता है, वहां से जो है चॉकलेट जो है सपोज बन गई और वापस अहमदाबाद से कहां जा रही है, गांव। तो मुख्य जो नगर होते हैं ना, वहां से जो चीजें होती हैं वो वापस डिलीवर होती हैं कहां पर, गांव की तरफ। तो यही बात लिखी हुई है कि ना केवल नगरवासियों को बल्कि अपने पृष्ठभूमि की ग्रामीण बस्तियों को भी क्या प्रोवाइड करते हैं, भोजन और कच्चे माल के बदले वस्तुएं। जो रॉ प्रोडक्ट गांव से आया है उसके बदले जो चीजें प्रोवाइड होती हैं वो वापस गांव को प्रोवाइड हो जाती हैं, मिल जाती हैं, और सेवाएं भी उपलब्ध कराते हैं। नगरीय और ग्रामीण बस्तियों के बीच प्रकार्यात्मक संबंध परिवहन और संचार परिपथ के माध्यम से स्थापित होते हैं। भाई नगर और ग्रामीण के ग्रामीण क्षेत्रों के मध्य जो संबंध होते हैं, ये जो रिलेशन मैंने आप लोगों को बताई कैसे विकसित होते हैं, भाई संचार साधन ऑब्वियसली बेहतर होंगे। भाई जो चीज जो या परिवहन, जो बस है मान लो, वो नगर और गांव को जोड़ रही है कि नहीं जोड़ रही है, या टेलीफोन जो है हम लोग बात कर रहे हैं वो नगर और गांव के लोगों को बात करने का माध्यम है या नहीं है। तो ये जो है या परिवहन और संचार जो है वो गांव और नगर को जोड़ने का काम करता है। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को नगरीय बस्तियों और ग्रामीण बस्तियों में ये वाली स्लाइड में जो अंतर दिया गया है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट चीज क्या बोली जा रही है कि ग्रामीण और नगरीय बस्तियां सामाजिक संबंधों, अभिवृत्ति और दृष्टिकोण की दृष्टि से भी भिन्न होते हैं। भाई मैंने आप लोगों को बता चुका हूं कि नगरीय क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्रों में सामाजिक संबंध, जिसे हम सोशल रिलेशन भी होते हैं, वो बहुत अच्छे से विकसित होते हैं। मतलब या हम लोग बोले गाँव में बहुत अच्छे से विकसित होते हैं, नगर में वैसे विकसित नहीं होते। जैसे आप लोगों ने नोटिस किया होगा, घर गाँव, हर गाँव में एक पीपल का पेड़ होता है जहां पर एक चबूतरा या प्लेटफॉर्म बना होता है, वहां पर लोग जो है दोपहर में या शाम के समय बैठकर बातें करते हैं। इस तरीके की बातें हमें नगरों में देखने को नहीं मिलती। नगरों में हालांकि पार्क वगैरह होता है, लेकिन हर व्यक्ति अपनी इंडिविजुअल जॉगिंग कर रहा है, किसी से कोई मतलब नहीं है, या पड़ोसियों से good good morning good afternoon बोल दिया, गुड इवनिंग बोल दिया, बस इतना ही रिलेशन वहां देखने को मिलता है। हालांकि कॉलोनीज में फिर भी थोड़ा बहुत हो जाता है, लेकिन फिर भी वैसा नहीं होता जैसे गांव में। गांव में कितने सामाजिक संबंध कितने अच्छे होते हैं। गांव में क्या होता है कि अगर रिश्तेदार भी नहीं होते, पड़ोसी भी होते हैं, वो घर की तरह होते हैं और हम कितने अच्छे से उनसे बातें करते हैं, उनके सुख दुख में साथ देते हैं। तो वहां पर संबंध, गांव में अगर मैं बात करूं, वहां पर संबंध फॉर्मल नहीं होते। फॉर्मल को हिंदी में बोला जाता है औपचारिक।
गांव में संबंध औपचारिक नहीं होते कि हाय हेलो हो गया। गांव में संबंध जो होते हैं वो अनौपचारिक होते हैं। लड़ाई भी होती है तो तुरंत जो है थोड़े ही दिन बाद जो है आपस में ऐसी दोस्ती हो जाती है और ऐसे बात करने लगते हैं जैसे कि कब के बिछड़े आज मिले। तो गांव और नगरों में ये विशेषता होती है। तो कितनी अच्छी बात है कि भारत की अधिकतर आबादी गांव में रहती है, लेकिन गांव में रहना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अशिक्षित रहना अच्छी बात नहीं है, ये बात ध्यान रखिएगा। कई बार गांव की तारीफ करते करते हम लोग जो है कुछ बुराइयों पर फोकस नहीं करते, ठीक है। तो ग्रामीण लोग कम गतिशील होते हैं। एक चीज तो है, गांव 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 में लोग जो होते हैं ना वो पहली बात तो अपने मस्त मौला होते हैं, कम गतिशील होते हैं, डायनेमिक नहीं होते, एक जगह से दूसरी जगह जाने में विश्वास नहीं रखते। नगरों के जो लोग होते हैं उनमें बहुत ज्यादा ये होता है कि यार मैं कैसे ये वाला नगर छोटा शहर छोड़ के बड़े शहर में चले जाऊं, अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा के लिए बड़े शहर में एडमिशन करा दूं। ये बातें हमें नगरों में देखने को मिलती हैं, लेकिन गाँव में ये बातें, ये कॉन्सेप्ट हमें देखने को नहीं मिलता कि एक गाँव छोड़कर कोई व्यक्ति दूसरे गाँव चला गया। नगर में तो क्या हो गया, गांव से नगर में जा सकता है, लेकिन एक गांव छोड़ के दूसरे गांव में ऐसा जाए ऐसा बहुत कम होता है। हाँ, लड़कियां जरूर शादियों के बाद चली जाती हैं, लेकिन नगरों में जो डायनेमिक या गतिशीलता हमें देखने को मिलती है वो हमें गांव में देखने को नहीं मिलती। दूसरी ओर नगरीय क्षेत्रों में जीवन का ढंग जटिल और तीव्र होता है। भाई नगर में कितनी हौच-पौच होती है, लोग भागते ही दौड़ते रहते हैं, लेकिन शहरों में ये चीज हमें, ओ, सॉरी, गांव में हमें ये चीज देखने को नहीं मिलती। आप लोग कभी जाइए, मान लीजिए दिल्ली, मुंबई, या मुंबई में आप लोकल में देखेंगे तो कितनी भीड़ है, लोग ठसाठस भरे हुए हैं, कित एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। ऐसे ही आप दिल्ली में जा रहे हैं, मान लीजिए राजीव चौक मेट्रो स्टेशन पर खड़े हुए हैं, आप लोग देख रहे हैं कि कितनी लोग, मतलब सैकड़ों हजारों की लाखों की संख्या में लोग एक जगह से दूसरी जगह जो है भगे ही जा रहे हैं, किसी को फुर्सत ही नहीं है एक दूसरे से बोलने की। तो ये जो गतिशीलता है वो नगरों में बहुत ज्यादा होती है, गाँव में देखने को नहीं मिलती। और सामाजिक संबंध जो होते हैं वो शहरों में वो औपचारिक होते हैं। औपचारिक मैंने आपको बता दिया, औपचारिक मतलब फॉर्मल, बस साइड में रह रहे हैं, जानते हैं, इतना काफी है, बहुत ज्यादा सामाजिक संबंध नहीं होते, एक दूसरे के घर आना जाना भी नहीं होता। तो ये ग्रामीण बस्ती और नगरीय बस्तियों में अंतर है। आप लोगों को ध्यान ये रखना है कि कोई एक ही चीज पर फोकस नहीं करना है, डायमेंशन पर फोकस करना है। क्योंकि आप बोर्ड परीक्षा में मतलब ऐसा नहीं कि आर्थिक क्रियाओं पर ही फोकस कर लिया, सामाजिक चीज हम भूल गए। तो यहां पर जो मैंने बताया ना, सामाजिक चीज बताई, सोशल जो डिफरेंस है वो बताया मैंने गांव और शहर में। तो सोशल भी बताना है, इकोनॉमिकल भी बताना है, इंडस्ट्रियल भी बताना है, हर चीज बतानी है, तभी आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। आसान क्वेश्चन होने के बाद भी लिखने का तरीका बहुत डिफरेंट होता है, तो अगर आप ऐसा नहीं लिखेंगे, ऐसा डाय, आप डायमेंशन नहीं देंगे अपने आंसर में, तो आपको बहुत अच्छे नंबर नहीं मिलेंगे। बस्तियों के प्रकार निर्मित क्षेत्र के विस्तार और अंतर्वास दूरी द्वारा निर्धारित होता है। मतलब बस्तियों के जो अभी हम प्रकार पढ़ने वाले हैं, ऑब्वियसली ग्रामीण बस्ती, नगरीय बस्ती दोनों पढ़ेंगे, तो बस्तियों के जो प्रकार होते हैं वो पहली बात तो विस्तार और दूरी के आधार पर जो होते हैं वो निर्धारित होते हैं। भारत में कुछ सौ घरों से युक्त संहत अथवा गुच्छित गांव विशेष रूप से उत्तरी भारत के मैदानों में एक सार्वत्रिक लक्षण है। अब देखिए, बोला यह जा रहा है कि उत्तर भारत के मैदानों में एक लक्षण पाया जाता है कि लोग जो है वहां पर गुच्छे के रूप में मिलते हैं।
उत्तर भारत के मैदान की अगर मैं बात करूं, यह है उत्तर भारत का मैदान। उत्तर भारत का मैदान। अब यहां पर जो मिट्टी पाई जाती है वो मिट्टी पाई जाती है कौन सी मिट्टी? जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी हमें पता है, जलोढ़ मृदा मैं यहां पर लिख दे रहा हूं। जलोढ़ मृदा या जलोढ़ मिट्टी जो होती है वो बहुत ज्यादा उपजाऊ होती है। खेती बाड़ी के दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा जो अच्छी बात होती है कि जलोढ़ मिट्टी सबसे ज्यादा उपजाऊ होती है। इसलिए लोग क्या करेंगे भाई, ऑब्वियसली जहां की मिट्टी उपजाऊ होगी वहीं तो बसने आएंगे ना। इसलिए इन जगह पर हम लोगों को देखने को मिलता है बहुत ज्यादा सघनता होती है, लोग बहुत ज्यादा रहते हैं। इसलिए आप लोगों ने देखा होगा भारत, भारत की अगर मैं बात करूं सबसे ज्यादा जनसंख्या कहां पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में। ठीक है, सबसे ज्यादा जनसंख्या कहां पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में। फिर कहां हम लोग बात करें बिहार में। ये जो इलाका है ये बहुत ज्यादा सघन जनसंख्या का क्या है इलाका है, क्योंकि यहाँ पर जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी लोग गुच्छे में रहते हैं, तो गुच्छित बस्तियां जो है यहाँ पर हमें, या गुच्छित गांव जो है हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। फिर भी अनेक क्षेत्र ऐसे हैं जहां विभिन्न प्रकार की ग्रामीण बस्तियां पाई जाती हैं। देखिए ग्रामीण बस्तियों के बहुत ज्यादा टाइप हैं। एक टाइप मैंने बताया गुच्छित बस्तियां, लेकिन अलग अलग इलाकों में अलग अलग बस्तियां जो है हमें देखने को मिलती हैं। हम लोग देखने ही वाले हैं जस्ट कि ग्रामीण बस्तियां कौन कौन से टाइप की होती हैं। उसके पहले एक छोटी सी चीज हम लोग ये देख लेते हैं कि ग्रामीण बस्तियों के विभिन्न प्रकारों के लिए अनेक कारक और दशाएं उत्तरदायी हैं। मतलब लोग जहां पर बसते हैं, लोग जहां पर रहना पसंद करते हैं, उसके लिए लोग क्या क्या देखते हैं। अगर ऑब्वियसली अगर आप लोगों को कहीं रहना हो तो आप लोग क्या देखेंगे? आप लोग देखेंगे कि सर हम वहां रहना पसंद करेंगे जहां पानी बहुत अच्छा मिल रहा हो, सर हम वहां रहना पसंद करेंगे जहां ऊबड़ खाबड़ जमीन ना हो, प्लेन एरिया हो, ताकि मकान, रोड और जो अन्य चीजें हैं वहां पर बहुत अच्छे से डेवलप हो सके। सर हम वहां रहना पसंद करेंगे जहां की मिट्टी जो है वो उपजाऊ हो, या फिर जहां पर जो है चोरी डकैती जो है बहुत ज्यादा नहीं हो रही, बहुत ज्यादा क्या नहीं हो रही हो, ठीक है, हम ऐसी जगह पर रहना पसंद करेंगे। तो ये संबंध है या ये चीजें हैं जो जगह पर एक जगह पर लोगों को रहने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। तो कौन सारी चीजें हैं? पहले है भौतिक लक्षण, भूभाग की प्रकृति। मतलब अगर मान लीजिए कोई एरिया जो है वो समतल है तो वहां पर लोग रहते हैं, ऊंचाई पे बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए, जलवायु वहां की बहुत ज्यादा अनुकूल होनी चाहिए और जल की उपलब्धता होनी चाहिए, तो लोग जो है वहां पर बस्तियों के रूप में रहना पसंद करते हैं। अगर हम सामाजिक और सांस्कृतिक सेक्टर्स की बात करें तो लोग कोशिश करते हैं कि जहां पर मेरी जाति के लोग जहां रह रहे हैं सबसे ज्यादा मैं वहीं पर रहूं, मेरे धर्म के लोग जहां पर रह रहे हैं मैं वहीं पर रहूं। हर व्यक्ति अपने धर्म और जाति के साथ जो है वो निकटता महसूस करता है और वहीं पर रहना पसंद करता है। हो सकता है लोगों की यह भी प्राथमिकता हो कि सर मैं ऐसी जगह पर रहना पसंद करूंगा या करूंगी जहां पर चोरियां, डकैतियां या अपनी जान और संपत्ति की जो रक्षा है वो बहुत अच्छे से हो सके। तो ये सारे फैक्टर्स हैं, खासकर कौन से हम लोगों ने जो भौतिक कारक देख लिए, सांस्कृतिक और सामाजिक कारक देख लिए और सुरक्षा संबंधी कारक देख लिए, जो सेटलमेंट को प्रोत्साहित करते हैं। किसी भी जगह पर लोग जहां पर बसते हैं, खासकर ग्रामीण बस्तियों की अगर मैं बात करूं, बसने के लिए ये सभी फैक्टर्स जो होते हैं वो उत्तरदायी होते हैं। उम्मीद करता हूं ये वाली स्लाइड आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अब देखिए आप लोगों को यह देखना है कि बृहद तौर पर भारत की ग्रामीण बस्तियों को हम कितने टाइप में रख सकते हैं। मतलब मोटे तौर पर अगर हम ये देखें कि भारत की जो बस्तियां हैं, ग्रामीण बस्तियों की अगर मैं बात करूं, वो कितने टाइप की होती हैं, तो मोटे तौर पर भारत की जो ग्रामीण बस्तियाँ हैं वो गुच्छित, अर्धगुच्छित, पल्लीकृत और परिक्षिप्त, ये चारों टाइप हम लोगों को बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। इन चारों टाइप के बारे में आप लोगों को यहाँ पर आईएमपी लगा लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को सीधा क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा जाएगा कुल मिला के कि भारत में ग्रामीण बस्तियां कितने टाइप की होती हैं। तो भारत में जो ग्रामीण बस्तियां हैं वो चार टाइप की होती हैं, गुच्छित, अर्धगुच्छित, पल्लीकृत और परिक्षिप्त। पहली बात तो ये नाम याद रख लीजिए। अब ये होती क्या है, इनके लक्षण क्या होते हैं, मैं एक एक करके आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर करने वाला हूं। सबसे पहले जो बस्ती हमें पढ़नी है उस बस्ती का नाम है गुच्छित बस्तियां या क्लस्टर्ड सेटलमेंट जिसको हम लोग बोलते हैं। अब ये होती क्या है, देखिए नाम से ही स्पष्ट है गुच्छित बस्तियां। देखिए सबसे पहले मैं एक काम करता हूं, आप लोगों को जितनी भी चार बस्तियां यहां पर पढ़नी है, गुच्छित, अर्धगुच्छित, पल्लीकृत और परिक्षिप्त, इन चारों के मैं आप लोगों को डायग्राम बनाकर बता देता हूं, क्योंकि वहां से जो है चीजें बहुत ज्यादा आसान हो जाएंगी। सबसे पहले जो डायग्राम मैं बनाने वाला हूं वो है गुच्छित बस्तियों का। आप लोग गुच्छित बस्तियों को ऐसे याद रख सकते हैं कि गुच्छे के रूप में जो है वहां पर लोग या मकान जो है या घर जो है वो बने होते हैं। सपोज करिए बॉक्स मैंने बना दिया है और यहां पर जो मैं बना रहा हूं बीच में वो मकान बने हुए हैं। अब देखिए आप देख सकते हैं कि एक साथ झुंड के रूप में या ग्रुप में जो है वहां पर जहां पर मकान बने होते हैं उसे हम लोग बोलते हैं गुच्छित। इसी का दूसरा नाम है संकुलित या फिर आकेंद्रित बस्तियां। ठीक है, तो इसका जो डायग्राम है मैंने यहां पर बना दिया। तो होता क्या है कि मान लीजिए यहां पर जो है लोग एक साथ रह रहे हैं और आसपास इन ये, जो है ये एक कॉलोनी में तो रह रहे हैं या एक जगह तो रह रहे हैं, लेकिन इन सभी के जो खेत है ना वो थोड़ी दूर कहीं जाकर जो है वो बने हुए हैं, या फिर इन लोगों के जो व्यवसाय या मुख्य व्यवसाय या प्राथमिक गतिविधि, मैं प्राथमिक इसलिए बोल रहा हूं, आप लोगों को पता है ना गांव में अधिकतर जो लोग, अधिकतर जो क्रियाकलाप होते हैं वो प्राथमिक क्रियाओं से ही जुड़े होते हैं। तो ये सभी जो व्यक्ति हैं या इन घरों में रहने वाले जो मनुष्य हैं वो अपना काम जो है या इनका जो खेत है वो इनके घरों से थोड़ा सा दूर होता है। तो ये विशेषता है किसकी, गुच्छित और संकुलित या आकेंद्रित बस्तियों की। ठीक है, ये डायग्राम आप लोगों को याद रखना है। दूसरा जो उदाहरण या दूसरा डायग्राम में जो बनाने वाला हूं उसको हम लोग बोल रहे हैं अर्ध अर्धगुच्छित या फिर विखंडित बस्तियां। इसमें <coughs> इसमें क्या होता है कि मकान तो जो है गुच्छे के रूप में पाए जाते हैं, मकान तो जो है गुच्छे के रूप में जो है देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पर जो है मैंने मकान बना दिए। लेकिन क्या होता है कि इस गुच्छे से थोड़ा दूर, मतलब गांव से थोड़ा सा दूर जो है बाहर जो है मकान हम लोगों को और दिखाई देख, देने को मिलते हैं। तो इसे हम लोग बोलते हैं अर्ध अर्धगुच्छित या विखंडित। मतलब एक गुच्छा जो है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है मतलब गुच्छित में, लेकिन और कहीं मकान नहीं है। लेकिन अर्धगुच्छित में क्या है, गुच्छा एक हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है, एक थोड़ा गाँव से जो है हमें बाहर दिखाई दे रहा है। हो सकता है कुछ लोग ऐसा सोच रहे हो कि यार खेत के पास ही हम लोग जो है वो रहते हैं, या फिर कुछ लोग, आपको पता है कि हर गांव में जाति प्रथा बहुत ज्यादा प्रबल होती है। आज हालांकि उतनी नहीं है, लेकिन पहले के गांव में लोग फोर्सफुली निम्न जाति के लोगों को एक गांव से भगाकर दूसरे गांव में या गांव के बाहर रहने पर मजबूर कर दिया करते थे। तो यहां पर गुच्छे के रूप में लोग रह रहे हैं और थोड़ी दूर डिस्टेंस पर जाकर लोगों और जो है अन्य लोग जो है यहां पर रह रहे हैं। तो इसे हम लोग बोलते हैं अर्धगुच्छित अथवा विखंडित बस्तियां। पल्लीकृत बस्तियां क्या होती हैं? पल्लीकृत बस्तियां जो है वो बंचेस के फॉर्म में मिलती हैं। बंचेस मतलब एक मकान जो है, एक बंच जो है हमें देखने को मिल रहा है घरों का। यहाँ पर थोड़ी दूर जो है एक बंच हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, आसपास खेत हैं, फिर थोड़ा सा एक बंच हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर बीच में जो है कुछ लोगों के मकान है, यहाँ पर इस यहाँ पर कुछ लोगों के मकान है झुंड के रूप में, और यहाँ पर जो है कुछ लोगों के मकान जो है हमें देखने को मिल रहा है। तो ऐसी बस्तियों को हम लोग बोलते हैं पल्ली बस्तियां या ढाणी बस्तियां, पाना बस्तियां, कुछ भी आप लोग बोल सकते हैं। तो ये पल्लीकृत बस्तियों के जो है उदाहरण है। यहाँ पर गुच्छे के रूप में हमें लोग या मकान जो है देखने को मिलते हैं। और लास्ट होता है परिक्षिप्त बस्तियां या एकाकी बस्तियां। यहां पर यह होता है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति का एक खेत है, उसने सोचा है कि यार खेत में ही मैं एक छोटा सा मकान जो है कोने में बना लेता हूं और यहां पर तो खेती बाड़ी करूंगा ही। ऐसे ही थोड़ा सा दूर वो जाते हैं तो एक और खेत पड़ता है और इस खेत में कोने में एक दूसरे व्यक्ति का मकान है। फिर थोड़ा दूर जाते हैं <coughs> एक खेत पड़ता है और वहां पर जो है एक मकान यहां पर कोने में देखने को मिल रहा है। तो इसे हम लोग बोलते हैं परिक्षिप्त या फिर एकाकी बस्ती। उम्मीद करता हूं आप लोग को ये चारों डायग्राम बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। एक बार दिमाग में इमेज बना लीजिए, क्योंकि अभी चारों के बारे में हम लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ने वाले हैं। तो वहां पर जो मैंने डायग्राम में समझाया है ना, वही बातें वहां पर लिखी होंगी, तो आप लोगों को सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ये डायग्राम याद रहा तो आप कुछ नहीं भूलेंगे। सबसे पहले क्या पढ़ना है हमें, गुच्छित और संकुलित या अकेंद्रित बस्तियों के बारे में। ठीक है, क्लियर है ना? डायग्राम मिटा दूं? चलिए डायग्राम मिटा देता हूं। स्टार्ट करते हैं। देखिए, गुच्छित बस्तियां या क्लस्टर सेटलमेंट क्या होते हैं। गुच्छित ग्रामीण बस्ती घरों का एक संहत अथवा संकुलित रूप होता है। इस प्रकार के गांव में रहन सहन का सामान्य क्षेत्र स्पष्ट और चारों ओर फैले खेतों, खलिहानों और चारागाहों से पृथक होता है। क्या लिखा है, देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है। इस प्रकार के गांव में रहन सहन का सामान्य क्षेत्र जो होता है वो स्पष्ट होता है, दिखाई देता है कि भैया रहन सहन मतलब यहाँ पर बीच में जो है गाँव में लोग रह रहे हैं, रहने सहन रहने का जो एरिया है वो अलग है और खेत खलिहान जो है वो दूर कहीं है और खेत खलिहान हमें अलग दिखाई दे रहा है। मतलब स्पष्ट डिफरेंस है, क्लियर डिफरेंस है रहने वाला एरिया और खेती बाड़ी करने वाले एरिया में। संकुलित निर्मित क्षेत्र और इसकी मध्यवर्ती गलियां कुछ जाने पहचाने प्रारूप अथवा ज्यामितीय आकृतियां प्रस्तुत करती हैं। अब देखिए, मैंने जो गुच्छित बस्तियां आप लोगों को बनाई ना, जैसे मान लीजिए ये मैंने एक पैटर्न बना दिया और यहाँ पर जो है मकान मान लीजिए बने हुए हैं। अब कोई जरूरी नहीं है कि इस वर्गाकार रूप जो है गुच्छे के रूप में ही लोग रह रहे हैं। हो सकता है मान लीजिए एक इस तरीके का आयताकार आकृति के रूप में भी घर बने हुए हैं मान लीजिए कहीं पर, तो यहां भी गुच्छा तो है लेकिन पैटर्न जो है ज्यामितीय आकृति जिसको हम लोग बोलते हैं ज्योमेट्रिक जो आकृति की अगर मैं बात करूं, डायग्राम देखूं तो अलग है। कहीं पर मान लीजिए सर्कुलाकार रूप में लोग रह रहे हैं गुच्छे के रूप में, तो ये भी जो है एक टाइप है। या फिर हो सकता है कहीं पर एक लाइन के फॉर्म में मकान बने हुए हैं, सीधी रेखा में जो है मकान बने हुए हैं, तो वो भी जो है एक गुच्छे का ही एक प्रकार है, लेकिन आकृति क्या है, डिफरेंट है। तो यहीं पर यह बात लिखी हुई है कि ये जो गुच्छे हैं ना वो अलग अलग आकृतियों में हो सकते हैं, जैसे कि आयताकार, रेक्टेंगुलर भी हो सकते हैं, अरीय भी हो सकते हैं और रैखिक भी हो सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को यहां पर जो बातें लिखी हुई हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अलग चीज बस यही थी कि अलग अलग जो डिजाइन है उनमें मकान या हम लोगों को ग्रुप जो है वो देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं। ऐसी बस्तियां, खासकर जो अभी गुच्छित बस्तियों की हम लोग बात कर रहे हैं, ये बस्तियां प्रायः उपजाऊ जलोढ़ मैदानों और उत्तर पूर्वी राज्यों में पाई जाती हैं। ऐसी बस्तियां कहाँ मिलती हैं ना, जहां पर उपजाऊ जलोढ़ मैदान जो है वो देखने को मिलते हैं, जहां जलोढ़ मैदान, जलोढ़ मिट्टी हमें देखने को मिलती है, क्योंकि जलोढ़ मिट्टी उपजाऊ मिट्टी है, उपजाऊ मिट्टी है तो भाई ऑब्वियसली वहां पर ज्यादा लोग रहेंगे ना, तो उपजाऊ जलोढ़ मैदानों में या उत्तर पूर्वी राज्यों में हमें ऐसी बस्तियां देखने को मिलती हैं। कई बार लोग सुरक्षा अथवा प्रतिरक्षा कारणों से संहत गांव में रहते हैं। संहत, संहत का मतलब वही गुच्छित, उसका ही पर्यायवाची शब्द है। तो कई बार लोग क्या करते हैं, सिक्योरिटी रीजन से कि यार हम लोग क्या करते हैं, ग्रुप में रहते हैं। ऐसा देखा भी गया है कि लोग जो है ग्रुप में रहते हैं तो ज़्यादा सिक्योर फील करते हैं। तो ऐसी जगह मान लीजिए कोई पहचान वाला रह रहा है तो उसके साइड में हमने भी मकान बना लिया, क्यों? क्योंकि साथ साथ रहेंगे तो जो है सिक्योर जो है थोड़ा सा फील होगा। या फिर ऐसी जगह जो है जहाँ पर लोग प्रतिरक्षा कारणों से, मतलब लोग सोचते हैं कि यहाँ पर जो है संपत्ति की सुरक्षा, हमारी जान की सुरक्षा बहुत अच्छे से हो सकती है, तो वहाँ पर ग्रुप बनाने जो है रहने लगते हैं। मैंने आप लोगों को पहले बताया था, उदाहरण याद रखना है, क्वेश्चन सीधा सीधा ये आएगा, एक नंबर अति लघुत्तरी में आ सकता है। मान लो कि गुच्छित बस्तियां कहां देखने को मिलती हैं भारत में, तो याद रखना है हमें कि गुच्छित बस्तियां हमें मध्य भारत, बुंदेलखंड प्रदेश, नागालैंड में, राजस्थान में जहां पर जल अभाव जो होता है और सिर्फ जहां सीमित जल संसाधन उपलब्ध होते हैं वहां हमें संहत बस्तियां गुच्छित हमें देखने को मिलती हैं। ये चीजें तो आप लोगों को क्लियर हो रही होंगी कि सिर्फ एरिया के नाम लिखे हुए हैं कि मध्य भारत में गुच्छित बस्तियां मिलती हैं, बुंदेलखंड में मिलती हैं। नेक्स्ट क्या लिखा हुआ कि राजस्थान में जल के अभाव में उपलब्ध जल संसाधनों के अधिकतम उपयोग ने संहत बस्तियों को अनिवार्य बना दिया है। कहने का मतलब यह है कि राजस्थान में आप लोगों को पता है कि बहुत ज्यादा जल की कमी है, बहुत ज्यादा जल की कमी है, तो लोग क्या करते हैं, ऐसी जगह जहां पर मान लीजिए एक छोटा सा बावड़ी या कुआं है जहां पर पानी मिल रहा है, वहां उसके आसपास लोग लोग जो है वो गुच्छे के रूप में मकान बनाकर रहने लगते हैं, क्योंकि पी, पानी पीने के लिए तो बहुत ज्यादा जरूरी है, हम जल तो क्या है, जीवन है, इसलिए ऐसी जगह पर लोग गुच्छे के रूप में जो है वो रहने लगते हैं। तो राजस्थान का वो इलाका जहां पर थोड़ा बहुत भी जल संसाधन उपलब्ध है वहां पर हमें गुच्छित बस्तियां देखने को मिलती हैं, क्योंकि ऐसी जगह जहां पर पानी उपलब्ध नहीं है वहां रहेंगे ही क्यों लोग। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये गुच्छित बस्तियां जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब अर्धगुच्छित बस्तियां क्या होती हैं या सेमी क्लस्टर्ड सेटलमेंट क्या होते हैं, आइए समझ लेते हैं। देखिए, अर्धगुच्छित अथवा विखंडित बस्तियां परिक्षिप्त बस्ती के किसी सीमित क्षेत्र में गुच्छित होने की प्रवृत्ति का परिणाम होती है। कहने का मतलब यह है किसी सीमित क्षेत्र में तो गुच्छा बना हुआ है, अधिकतर ऐसा प्रारूप किसी बड़े संहत गांव के संपृथकन अथवा विखंडन के परिणाम स्वरूप भी उत्पन्न हो सकता है। ऐसी जो अर्धगुच्छित बस्तियां हमें वहां देखने को मिलती है जहां पर दो गांव जो है या तो अलग हो गए हैं या स्पष्ट बाउंड्री बनी हुई है दो गांव में। ऐसी स्थिति में ग्रामीण समाज के एक अथवा अधिक वर्ग स्वेच्छा से अथवा बलपूर्वक मुख्य गुच्छे से अच्छा गांव से थोड़ी दूर जाकर रहने लगते हैं। कहने का मतलब यह है कि कुछ लोग तो गुच्छे के रूप में रह रहे हैं, जबकि कुछ लोगों को बलपूर्वक या फोर्सफुली जिसे बोलते हैं, थोड़ा दूर जो है गांव के बाहर रहने के को जो है मजबूर कर दिया गया है। तो गांव के जो रसूखदार लोग हैं, साहूकार लोग हैं, महाजन लोग हैं, वो तो गुच्छे के रूप में यहाँ पर रह रहे हैं, लेकिन जो लोग जो हैं, जो निम्न जाति के हैं, दलित वर्ग के हैं, या जहां पर गांव से दुश्मनी है, आपने सुना होगा कि उसको समाज निकाला, गांव निकाला दे दिया मान लो, तो वो व्यक्ति जो है गांव से थोड़ा सा दूर जाकर रहता है। तो ऐसी बस्तियां जो है अर्धगुच्छित बस्तियां या सेमी क्लस्टर्ड सेटलमेंट जो है वो दिखाई देता है हमें भारत में। अब ये हम लोगों को याद रखना है, खासकर डायग्राम की अगर मैं बात करूं, आप लोगों को विशेषकर डायग्राम याद रखना है। ऐसी बस्तियों में आमतौर पर जमींदार और अन्य प्रमुख समुदाय मुख्य गांव के केंद्रीय भाग पर आधिपत्य रखते हैं। मैंने आप लोगों को बताया जमींदार वगैरह होंगे, महाजन साहूकार लोग हैं, वो तो क्या है गांव के मुख्य भाग पर रहेंगे या एक गुच्छे के रूप में रहेंगे, जबकि समाज के निचले तबके के लोग और निम्न कार्यों में संलग्न लोग गांव के बाहरी हिस्सों में बसते हैं। तो गांव में जो निम्न कार्यों में संलग्न लोग जो लोग होते हैं या निम्न जाति के लोग होते हैं, उनको गांव से थोड़ी बाहर बाहर जो है वो सेटल कर दिया जाता है या खुद स्वेच्छा से भी रहने लगते हैं। ऐसी बस्तियां गुजरात के मैदानों में, अब देखिए फिर अगेन उदाहरण आप लोगों को याद रखना है, तो ऐसी बस्तियां हमें कहां दिखाई देती हैं? ऐसी बस्तियां गुजरात के मैदानों में, राजस्थान के कुछ भागों में व्यापक रूप से पाई जाती हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को उदाहरण बहुत अच्छे से याद होंगे। उदाहरण अगर याद नहीं है तो सारी चीजें जो है बेकार है, कुछ मतलब नहीं है अगर उदाहरण याद नहीं है तो। ठीक है, तो हम लोगों ने क्या देख लिया, हम लोगों ने गुच्छित बस्तियां देख लिया, हम लोगों ने अर्धगुच्छित बस्तियां देख लिया। गुच्छित बस्तियां कहां पर पाई जाती हैं, तो मैंने आप लोगों को बताया बुंदेलखंड में, मध्य भारत में हमें गुच्छित बस्तियां, या राजस्थान में ऐसे इलाके जहां पर पानी का अभाव होता है वहां पर जो है गुच्छित बस्तियां देखने को मिलती है। अब अर्धगुच्छित कहां देखने को मिलती है, हमें देखने को मिलती है गुजरात में, राजस्थान के कुछ भागों में हमें अर्धगुच्छित बस्तियां देखने को मिलती हैं। अब पल्ली बस्तियां या हेमलेटेड जो सेटलमेंट होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, या उनका डायग्राम मैंने बता चुका, जहां पर बंच के रूप में जो है चीजें मिलती है। मान लीजिए कुछ मकान यहाँ है, कुछ मकान जो है यहाँ है, तो ऐसे पैकेट्स के रूप में जो है अगर हमें बस बसाहट देखने को मिलती है तो उसे हम लोग पल्ली बस्तियां बोलते हैं। अच्छा, एक चीज और याद रखना है कि ये पल्ली बस्तियों में पैकेट्स के रूप में तो घर या मकान बने होते हैं अलग अलग पैकेट्स के रूप में, लेकिन ये सभी जो है ना एक ही पंचायत या एक ही क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, ये याद रखना है। ऐसा नहीं है कि ये पंचायत क्षेत्र अलग है, ये पंचायत क्षेत्र अलग है, ये पंचायत क्षेत्र अलग है। ये सभी बस्तियां, ये जो सेटलमेंट बना हुआ है, ये सभी जो है एक ही पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। तो कई बार बस्ती भौतिक रूप से एक दूसरे से पृथक अनेक इकाइयों में बढ़ जाती हैं, किंतु उन सबका नाम एक रहता है। ठीक है, ये मैं बता चुका हूं। इन इकाइयों को देश के विभिन्न भागों में स्थानीय स्तर पर पाना भी बोलते हैं, पाड़ा भी बोला जाता है, पानी बोल लो, नगला बोल लो, ढाणी बोल लो, ये सब पल्ली बस्तियों के ही नाम हैं जो आ, मैंने आप लोगों को बताए हैं। किसी विशाल गांव का ऐसा खंडी भवन प्रायः सामाजिक एवं मानव जनित कारकों द्वारा अभिप्रेरित होता है। मतलब ये जो खंड हमें दिखाई दे रहा है ये तो कोई सोशल फैक्टर्स इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि भाई किसी को लगा कि भाई मेरी समाज के, मेरी जाति के लोग यहाँ हैं, तो मैंने अपनी जाति के लोगों को जो है, या मेरे कोई गांव के जो लोग थे वो पहचान वाले थे तो उनके मकान यहाँ पर बन गए। फिर किसी दूसरी जाति के समाज के पहचान वाले, धर्म वाले लोग जो हैं वो मान लीजिए इस वाले एरिया में रहने लगे। तो ये जो पल्लीकृत बस्तियां हमें देखने को मिलती हैं वो अनेक सोशल और जो अभिप्रेरित कारणों से, मतलब मोटिवेशनल फैक्टर्स जिसके पीछे रिस्पॉन्सिबल होते हैं, इस वजह से देखने को मिलती हैं। ऐसे गांव मध्य और निम्न गंगा के मैदान, छत्तीसगढ़ और हिमालय की निचली घाटियों में बहुत आयत में पाए जाते हैं। किस तरीके से हम लोग को कहां पर ये पल्ली बस्तियां देखने को मिलती हैं? हमें देखने को मिलती है छत्तीसगढ़ में, निम्न गंगा के मैदानों में, हिमालय की निचली घाटियों में हमें बहुत आयत में देखने को मिलती हैं पल्ली बस्तियां। उम्मीद करता हूं ये स्लाइड आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तीन बस्तियां समझ चुके हैं, गुच्छ, ठीक है, गुच्छित, अर्धगुच्छित और पल्लीकृत। और लास्ट है हम लोगों का परिक्षिप्त बस्तियां या डिस्पर्स्ड सेटलमेंट, बहुत आईएमपी है, याद रखिएगा। भारत में परिक्षिप्त अथवा एकाकी बस्ती प्रारूप सुदूर जंगलों में एकाकी झोपड़ियों अथवा कुछ झोपड़ियों की पल्ली अथवा छोटी पहाड़ियों की ढालों पर, खेतों पर, चारागाहों के रूप में हमें दिखाई पड़ता है। मतलब ऐसी जो परिक्षिप्त बस्तियां हैं वो कहां पर दिखाई दे लेंगी? जो पहाड़ी ढाल है। पहाड़ी ढाल है मतलब जो है पहाड़ मान लीजिए बना हुआ है, तो यहाँ पर जो है कुछ लोग मान लीजिए सेटल जो है रहने लगे, या गाँव में ढलान में कुछ लोग जो है वो रहने लगे। अब देखिए ऐसा तो नहीं है कि गुच्छे के रूप में रह रहे हैं, किसी का मकान यहां पर है तो थोड़ा सा दूर जाके घाटी पर जो है किसी का मकान और है, तो जहां पर जो संसाधन थोड़ा सा मिल गया वहां पर ही मकान बना लिया, वहीं पर रहने लगे, वहीं पर थोड़ी बहुत खेती करने लगे। तो वहां पर हमें खासकर जो पर्वतीय इलाकों की निचली घाटियां हैं हमें इस तरीके के सेटलमेंट वहां पर देखने को मिलते हैं। बस्ती का चरम विक्षेपण प्रायः भूभाग और निवास योग्य क्षेत्रों के भूमि संसाधन आधार की अत्यधिक विखंडित प्रकृति के कारण होता है। मतलब जहां पर जो होता है संसाधन बहुत बिखरे हुए होते हैं, बिखराव रिसोर्सेज जो है बिखरे हुए होते हैं, वहां पर हमें देखने को मिलता है। या जहां का समतल, मतलब जो भूभाग जो होता है जहां पर समतल नहीं होता, यही लिखा हुआ है, भूमि संसाधन आधार की अत्यधिक विखंडित प्रकृति, मतलब कहीं पर बहुत जो ऊबड़ खाबड़ जमीन है, कहीं थोड़ी दूर जाकर प्लेन जमीन मिली तो वहां मकान बना लिया। तो भूमि संसाधन जो होते हैं, अगर आधार जो होता है उनका बहुत ज्यादा विखंडित होता है तो वहां पर हमें इस तरीके की बस्तियां देखने को मिलती हैं। अब जहां की जो है geography बहुत ज्योग्राफिकल जो है वहां का जो ज्योग्राफिकल टेरेन जिसको हम लोग ट्रेन नहीं टेरेन जिसको हम लोग बोलते हैं, या भूमि जो है बहुत ज्यादा उच्चावच हमें देखने को मिलता है, जहां पर भूमि बहुत ज्यादा उबड़ खाबड़ होती है, वहां पर इस तरीके के ही सेटलमेंट देखने को मिलेंगे। खासकर देख लीजिए आप, जैसे उदाहरण है मेघालय, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ये इलाके जो हैं वो पर्वतीय इलाके हैं, तो पर्वतीय इलाकों में सेटलमेंट तो इसी तरीके का होगा। और या फिर हम लोग केरल के अनेक उदाहरण, क्योंकि केरल में बहुत ज्यादा बारिश होती है तो कई बार परिक्षिप्त बस्तियां हमें वहां पर भी देखने को मिलती है। तो डिस्पर्स सेटलमेंट उम्मीद करता हूं आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब देखिए हम लोगों ने ग्रामीण बस्तियों के बारे में बहुत अच्छे से चीज़ें पढ़ ली हैं, डायग्राम के थ्रू उनकी विशेषताएं क्या होती है वो बहुत अच्छे से क्लियर कर लिया है। अब हम लोगों को पढ़ना है नगरीय बस्तियों के बारे में, जिसे हम लोग बोलते हैं अर्बन सेटलमेंट। अब नगरीय बस्तियां किस तरीके से बसी होती हैं, ग्रामीण बस्तियों को तो हम लोगों ने देख लिया चार टाइप के होते हैं। नगरीय बस्तियों में बसाहट किस तरीके से होती है आइए समझ लेते हैं।
ग्रामीण बस्तियों के विपरीत नगरीय बस्तियाँ सामान्यतः संहत और विशाल आकार की होती हैं। देखिए गाँव में तो मकान जो होते हैं छोटे से गुच्छे के रूप में हो रहे हैं, लेकिन नगरीय बस्तियों में तो भैया ये बसाहट जो होती है बहुत ज़्यादा विशाल होती है, बहुत बड़े आकार में होती है। ये बस्तियाँ अनेक प्रकार के अकृषि, ये याद रखिएगा, ये बस्तियाँ अनेक प्रकार के अकृषि, आर्थिक और प्रशासनिक कार्यों में संलग्न होती है। तो नगरों में जो लोग होते हैं वो कृषि कार्य नहीं करते, आप लोगों को पता है। नगरों में जो लोग होते हैं वो अकृषि कार्य करते हैं, मतलब कृषि के अतिरिक्त व्यवसाय करते हैं। वो अन्य आर्थिक और प्रशासकीय कार्यों में संलग्न होते हैं, खासकर वो सेकेंडरी सेक्टर, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र जिसको हम लोग सर्विस सेक्टर बोलते हैं। तो सर्विस क्लास लोग जो है वो नगरों में रहना ज्यादा पसंद करते हैं। जैसा कि पहले उल्लेख किया गया है, नगर अपने चारों ओर के क्षेत्रों से प्रकार्यात्मक रूप से जुड़े होते हैं। तो जो नगर होते हैं ना, जो मेन जो नगर है, मान लीजिए कोई एक बड़ा नगर है, वो आसपास के गाँव जो होते हैं, भले ही वो थोड़े से दूर हों, उनसे जो है वो कनेक्टेड होते हैं। क्योंकि नगरों में सर्विसेज चीजें कहां से आती हैं, वो कहां से आती हैं, वो गाँव से ही आती हैं। सपोज करिए कोई एक बड़ा नगर यहाँ है, तो यहाँ से किसी एक छोटे गांव से मान लीजिए दूध बहुत ज्यादा आ रहा है या सब्जियां बहुत ज्यादा आ रही हैं, या ऐसा भी हो सकता है गांव से लोग सर्विस करने जो है, नौकरी करने भी जो है डेली अप डाउन कर रहे हैं और कहां पर आ रहे हैं, वो नगरीय क्षेत्रों में आ रहे हैं। तो गांव से भी नगरीय क्षेत्रों में चीजें पहुंचती हैं और नगरीय क्षेत्रों से भी गांव में चीजें पहुंचती हैं। कैसे? कि मान लीजिए कि गांव से नगर में जो है वो दूध पहुंचा, अब नगर में जो है दूध से जो हम लोगों ने छाछ बनाया उसको पैकेट में बंद कर लिया और वापस से वो कहां पहुंच गया, गांव में पहुंच गया। या फिर हम लोगों ने कपास सप्लाई किया, कॉटन सप्लाई किया, कहां पर, नगर में, और नगर से साड़ी बनकर वापस कहां पहुंच गई, गांव में। तो इस तरीके के संबंध जो है वो गांव और शहर में बने होते हैं और परिवहन और संचार साधनों की वजह से ये जो संबंध है वो और ज्यादा प्रगाढ़ या फिर हम बोल सकते हैं मजबूत हो गए हैं। अतः वस्तुओं और सेवाओं का विनिमय कई बार प्रत्यक्ष रूप से और कई बार मंडी, शहरों और नगरों की श्रृंखला के माध्यम से संपन्न होता है। तो कई बार जो वस्तु और सेवाओं की ये जो सप्लाई या विनिमय मैंने बोला, ये या तो प्रत्यक्ष रूप से हो सकता है, लोग जा रहे हैं आ रहे हैं, या फिर कई बार अप्रत्यक्ष रूप से होता है, मतलब मंडी के माध्यम से या शहरों के माध्यम से। क्या होता है कि भाई डायरेक्ट लोग आएंगे जाएंगे तो ये तो डायरेक्ट रिलेशन हो गया, या फिर कई बार गांव के लोग मंडी में चले गए और मंडी से जो है सामान जो है वो आ गया नगरों में, तो ये संबंध जो हो गया वो इनडायरेक्ट या फिर अप्रत्यक्ष संबंध भी यहां पर गांव और शहरों में बन जाता है। इस प्रकार नगर गांव से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों प्रकार से जुड़े होते हैं और वे परस्पर निर्भर भी होते हैं और वे परस्पर जो है इनमें कनेक्शन जो है हमें देखने को मिलता है। तो उम्मीद करता हूं कि ये वाले जो डिफरेंस है खासकर नगरीय और ग्रामीण बस्तियों में आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब देखिए भारत में नगरों का विकास किस तरीके से हुआ, आज हम लोग वो समझ लेते हैं। देखिए हमें पता है कि जो नगरों का स्वरूप या जो नगरों में जो क्रियाकलाप हो रहे हैं, जो आज के समय में दिखाई दे रहे हैं, ऐसा तो नहीं है ना कि प्राचीन काल में भी उसी तरीके का स्वरूप और क्रियाकलाप हमें दिखाई देते थे। तो भारत में नगरों का विकास किस तरीके से हुआ, उस प्रक्रिया को आज हम बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। देखिए, भारत में नगरों का अभ्युदय प्रागैतिहासिक काल से जुड़ा हुआ है। मतलब ऐतिहासिक काल से ही अगर अगर हम लोग बात करें, जब इंसान ना पढ़ना जानता था ना लिखना जानता था, तब भी नगरें जो थी, नगरों का स्वरूप जो है वो हमें देखने को मिलता था। आप लोगों ने बात, आप लोगों ने देखा होगा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो का नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो या सिंधु घाटी सभ्यता आप लोगों ने पढ़ी होगी। तो उस समय भी तात्कालिक रूप से हम लोग देखें तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो थे उस समय के नगर थे। मतलब आसपास तो गांव थे, लेकिन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो थे वो उस समय के नगर हुआ करते थे। और उनकी जो विशेषताएं हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की, वो आज भी वो हमारे लिए प्रेरणा का काम करती हैं। जैसे कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में मैंने आप लोगों को बताया था कि वहां पर ढकी हुई नालियां हमें देखने को मिलती है। सोचिए, आज तक नगरों में कई बार हमें ढकी हुई नालियां या सैनिटेशन उस तरीके का पर्याप्त नहीं देखने को मिलता जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में देखने को मिलता था। आज भी हमें बहुत ज्यादा कंजस्टेड जो है सड़कें देखने को मिलती हैं, जहां पर सड़कें जो होती हैं प्रॉपर चौड़ी नहीं होती हैं, और हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में सड़कें जो थी वो प्रॉपर जो थी एक दूसरे को समकोण पर काटा करती थी। आज हमें शहरों में, नगरों में जो है हर जगह जो है शौचालय देखने को नहीं मिलते, लेकिन उस समय हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में हर घर में पानी की एक प्रॉपर व्यवस्था थी और स्नानागार या शौचालय जो थे हुआ करते थे। तो देख रहे हैं कि उस समय तक नगरों में जो थी इस तरीके की प्रॉपर विशेषताएं थी। हम सभी देखेंगे बहुत अच्छे से ध्यान से। आइए पहले समझ लेते हैं क्या लिखा गया है कि भारत में नगरों का अध्याय ऐतिहासिक काल से ही जुड़ा हुआ है। यहां तक कि सिंधु घाटी सभ्यता के युग में भी हड़प्पा और मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो जैसे नगर जो थे वो अस्तित्व में थे। इसके बाद का समय नगरों के विकास का साक्षी है। मतलब इसके बाद भी जो थे भारत में नगर नगर जो थे उनका अभ्युदय हमें देख, नगरों का स्वरूप हमें देखने को मिला है। यह समय 18वीं शताब्दी में यूरोपियों के भारत आने तक उतार चढ़ावों उतार जो चढ़ाव थे उनसे भरा हुआ है। मतलब प्राचीन काल में तो नगर हमें देखने को मिले ही हैं, मतलब वहां से नगरों का जो स्वरूप विकसित हुआ है आज तक जो है, और खासकर यूरोपीय हमारे देश में जो है, हमें पता है कि हमारा देश जो था पुर्तगालियों का, हमारा देश अंग्रेजों का, या उनके पुर्तगाली, डच, अंग्रेज, डेन, फ्रांसीसी, ये सभी जो है हमारे देश में आए। इनको कॉमन हम लोग क्या बोल देते हैं या कलेक्टिवली हम लोग बोल देते हैं कि यूरोपीय हमारे देश में आए। तो यहाँ पर आए तो उन्होंने भी कुछ नगरों को बसाया, जैसे मुंबई हो गया, कोलकाता हो गया, चंडीगढ़ जो हो गया वो यूरोपियों द्वारा, या गोवा जो हो गया वो यूरोपियों द्वारा ही विकसित या बसाए हुए नगर हैं। तो ये जो नगर है, हम लोग को ये सभी नगरों को देखना है, खासकर प्राचीन नगर, मध्यकालीन नगर और आधुनिक नगर। प्राचीन नगरों में हम लोग देखेंगे कि भाई हड़प्पा मोहनजोदड़ो से जो चीजें स्टार्ट होंगी। मध्यकालीन जो नगर है उसमें सल्तनत काल आ जाएगा, जिसमें गुलाम वंश, तुगलक वंश, खिलजी वंश या फिर सैयद वंश, लोधी वंश में जिन नगरों का विकास हुआ, या मुगल काल में जिन नगरों का विकास हुआ वो मध्यकालीन नगर हो जाएंगे। आधुनिक नगरों में इसमें उन नगरों की बात होगी जब यूरोपीय हमारे देश में आए और उन्होंने भारत में नगरों का विकास किया। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वाली जो स्लाइड है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले जो नगर है वो है प्राचीन नगरों की। अगर हम बात करें प्राचीन नगरों की, तो भारत में 2000 से अधिक वर्षों की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि वाले अनेक नगर हैं। अगर हम लोग भारत में बात करें 2000 साल से पुराने भारत में नगर आज भी जो है मौजूद हैं। इनमें से अधिकांश का विकास धार्मिक और सांस्कृतिक केंद्रों के रूप में हुआ है। तो खासकर 2000 साल से पुराने जो नगर हमारे भारत में पाए जाते हैं उनका विकास कैसे हुआ है धार्मिक और सांस्कृतिक केंद्रों के रूप में, जैसे कि प्रयागराज हो गया या फिर हम लोग बनारस की बात करें, बहुत पुराने पुराने नगर हैं। वाराणसी इनमें से सर्वाधिक महत्वपूर्ण नगर है। प्रयाग, पाटलिपुत्र जिसका वर्तमान नाम क्या है, पटना है, मदुरई देश में प्राचीन नगरों के अन्य उदाहरण है। मैंने आप लोगों को बार बार कहा है, मैं फिर से बोल दे रहा हूं, जितने भी नगर हैं उनके कि ये नगर मध्यकालीन नगर है कि प्राचीन नगर है कि आधुनिक नगर है, आगे बहुत सारे हम नगर पढ़ने वाले हैं, कम से कम दो या तीन उदाहरण आप लोगों को पता होना चाहिए। एग्जामिनर पूछ ले आप लोगों से प्राचीन नगरों के नाम बताइए, तो ऐसा नहीं कुछ भी नए नगर आप लोगों ने बता दिया। तो आप लोगों को प्राचीन नगर में इस तरीके के ही नगर बताने बताने पड़ेंगे जिनका कोई ऐतिहासिक या धार्मिक महत्व रहा हो। जैसे हमें पता है कि बनारस जिसका धार्मिक महत्व है, भाई काशी विश्वनाथ मंदिर है, भगवान शिव के ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग जो है वो बनारस या काशी में स्थित है। अगर हम लोग बात करें प्रयाग या इलाहाबाद की, तो हमें पता है कि ये गंगा, यमुना और सरस्वती का संगम जो है वो प्रयाग में देखने को मिलता है। हालांकि सरस्वती नदी आज के समय हमें वहां दिखाई नहीं पड़ती। पाटलिपुत्र हमें पता है गंगा और सोन नदी का जहां पर संगम है पाटलिपुत्र, मौर्य काल के समय से ही जो है बहुत ज्यादा फेमस रहा है, जिसका आज के समय वर्तमान नाम क्या है, पटना। मदुरई हमें पता है, मीनाक्षी मंदिर जो है मदुरई कितना फेमस है। तो ये सभी जो नगर नगर जो है ये प्राचीन नगरों के क्या है उदाहरण है, उदाहरण याद रखिएगा। मध्यकालीन नगरों की अगर मैं बात करूं तो वर्तमान के लगभग 100 नगरों का इतिहास मध्यकाल से जुड़ा हुआ है। इनमें से अधिकांश का विकास रजवाड़ों और राज्यों के मुख्यालयों के रूप में हुआ है। मतलब क्या बोलना चाह रहे हैं कि अधिकतर जो नगर या मध्यकालीन नगर जो हैं वो उस समय तत्कालीन समय के जो राजा महाराजा हुआ करते थे, या तो उनका मुख्यालय हुआ करता था या उस समय उस राजवंश के लोग वहां पर निवास करते थे। ये किला नगर है, मतलब इनके आसपास आप आपको जो है ना बाउंड्री दिखाई दे, दे, दिखाई देगी, जिनका निर्माण प्राचीन नगरों के खंडहरों पर हुआ है। मतलब ऐसा नहीं है कि मध्यकालीन नगर एकदम नए तुरंत तुरंत ताजा ताजा बसे हुए थे, उन नगरों का विकास भी प्राचीन नगरों के खंडहरों पर ही हुआ था। ऐसे नगरों में कौन से नगर आएंगे? आप ऐतिहासिक रूप से मध्यकाल में जिन रियासतों का जिक्र पढ़ेंगे उन्हीं का नाम हमें यहां पर लिख देना है। जैसे दिल्ली बहुत समय तक राजधानी रही, मुगल काल का बहुत केंद्र रही। हम अगर मुगल सत्ता का हम लोग बात करें तो इनमें हम लोग दिल्ली समझ सकते हैं। आगरा हम लोग देखते देख सकते हैं कि मुगल काल में प्रारंभिक जो राजधानी थी वो आगरा थी, फिर बाद में दिल्ली शिफ्ट हुई। हैदराबाद निजाम जो है वहां पर उनके जो है प्रमुख जहां पर सत्ता जो है यहां से संचालित होती थी। जयपुर की हम लोग बात करें तो कितने राजघराने हैं, लखनऊ हम लोग पता है नवाबों का शहर है। तो ये सब जो चीजें हैं, ये नागपुर हम लोग देख लें, मराठों का एक प्रमुख मुख्यालय के रूप में यहाँ पर जो है मुख्यालय हुआ करता था। तो राजे रजवाड़े या इनका जो प्रशासनिक केंद्र जहां से संचालित होता था उन नगरों के नाम जो है मध्यकालीन नगरों में हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये उदाहरण आप लोगों को याद रखना है बहुत अच्छे से। अब आधुनिक नगरों को हम लोग समझ लेते हैं। आधुनिक नगर मतलब अंग्रेज या यूरोपियों के आगमन के बाद। हमें पता है कि भारत में मैंने आप लोगों को बताया बहुत सारे यूरोपीय आए, जैसे पुर्तगाली, अंग्रेज, डेन, फ्रांसीसी और डच हमारे देश में आए। लेकिन इनमें जो सर्वोपरि रहे या जिसकी जीत हुई हम लोग बोल सकते हैं, क्योंकि इन यूरोपियों की भी आपस में लड़ाई हुआ करती थी। इनमें जो सर्वोपरि हुआ, जिसने भारत पर जो है लगभग 190 या 200 साल जो है हुकूमत की, उसे हम लोग बोल सकते हैं अंग्रेज। अंग्रेज जो है हमारे देश में इतने समय तक रहे। तो अंग्रेज अगर हमारे समय, हमारे देश में रहे तो उन्होंने भी कुछ नगरों का विकास किया। अंग्रेजों और अन्य यूरोपियों ने भारत में अनेक नगरों का विकास किया। तटीय स्थानों पर पैर जमाते हुए उन्होंने सर्वप्रथम सूरत, दमन, गोवा, पांडिचेरी इत्यादि जैसे व्यापारिक पत्तन जो थे वो विकसित किए। जैसे अंग्रेज जो आए तो उन्होंने सूरत में जो है अपनी व्यापारिक कोठी या व्यापारिक जो है फैक्ट्री जो है स्टैब्लिश की। दमन और गोवा में उन्होंने व्यापारिक फैक्ट्री स्टैब्लिश की। पौंडीचेरी और हम गोवा में अगर हम लोग बात करें तो पुर्तगाली पुर्तगालियों का जो वर्चस्व था वो बहुत ज़्यादा था। तो ये जो शहर थे वो व्यापारिक पत्तन के रूप में विकसित हुए। क्या होता था कि इनको ऐसे नगरों के रूप में ऐसी जगह अपनी फैक्ट्री लगानी होती थी जो पोर्ट या किनारे पर तटीय केंद्रों में जो है अवस्थित हो। तो उन्होंने मान लो सूरत में लगा ली, तो सूरत से माल भी तो सप्लाई होगा ना भाई यूरोप या लंदन जिसको हम लोग बोल सकते हैं। तो इसीलिए जो है इनकी जो शहर थे वो आप लोगों को कोस्टल जो इलाके हैं वहां पर दिखाई देंगे। अंग्रेज ने भारत में तीन मुख्य नोडों मुंबई, चेन्नई, कोलकाता पर अपनी पकड़ मजबूत की। अंग्रेजों ने जो था वो तीनों महानगर जो इंपॉर्टेंट नगर थे, मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, सॉरी दिल्ली बाद में आया, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, यहां पर उन्होंने अपनी व्यापारिक पकड़ मजबूत की और उनकी शैली में जो था उन्होंने निर्माण करना जो है वो स्थापित। इसलिए आप मुंबई, दिल्ली या चेन्नई, कोलकाता आप कहीं भी जाएंगे अंग्रेजों द्वारा निर्मित आप लोगों को इमारतें वहां पर अभी भी देखने को मिलेंगी। तो इस तरीके से हम लोगों ने तीनों नगरों के बारे में पढ़ा। अब देखिए, अपनी प्रभाविता को प्रत्यक्ष रूप से तथा रजवाड़ों पर नियंत्रण के माध्यम से तेजी से बढ़ाते हुए उन्होंने प्रशासनिक केंद्रों, ग्रीष्मकालीन विश्राम स्थलों के रूप में पर्वतीय नगरों का विकास भी किया और उन्होंने सिविल, प्रशासनिक और सैन्य क्षेत्रों को जोड़ा। अब देखिए, जो हम लोगों ने आधुनिक नगर पढ़े ना, आधुनिक नगर सिर्फ इतने ही नहीं थे। अंग्रेजों ने अपनी अपनी सुविधा के लिए सिर्फ जो थे कुछ नगरों का विकास किया। जैसे अंग्रेज लोग अगर छुट्टी मनाने जाते थे तो उन्होंने बोला कि भैया शिमला जो है वहां पर कुछ नगर जो है हम शिमला नगर बसा देते हैं, या फिर हम डलहौजी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, लेंसडाउन का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ये कुछ नगर हैं, ये मैं व्यक्तियों के नाम नहीं बोल रहा हूं। अंग्रेजों ने अपने नाम पर भी कुछ नगरों को वहां पर जो बसाया, मान लीजिए पर्यटन के लिए बसाया, ग्रीष्मकाल के हिसाब से बसाया, या फिर वहां पर ट्रेनिंग दी जाती थी अंग्रेजों को, या भारतीय जो उस समय अंग्रेजों के अंदर जो थे काम करते थे उनको ट्रेनिंग, प्रशासनिक ट्रेनिंग वहां पर दी जाती थी, या फिर जो वहां पर जो पर्वतीय नगर थे अपनी राजधानी वो कई बार गर्मियों में वहां ले जाया करते थे और वहीं से कार्यों को संपन्न किया जाता था। अठारह अठारह सौ पचास के बाद आधुनिक उद्योगों पर आधारित नगरों का भी जन्म हुआ, जमशेदपुर इसका उदाहरण है। तो देखिए ये नगर जो है वो हम लोगों ने देख लिए कि अंग्रेजों ने अपनी सुविधा की दृष्टिकोण से तो कुछ नगर बसाई, उद्योगों के दृष्टिकोण से भी कुछ नगरों का जन्म हुआ, जैसे खासकर 1850 के बाद जब जो था फैक्ट्रियां जो थे, बड़े बड़े उद्योग जो थे, या इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जब इंग्लैंड में हो गया था, तो यहाँ पर भी जो थी चीज उसकी थोड़ी सी हम लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पर भी मशीनों से कामकाज जो था वो संपन्न होने लगा। तो यहाँ पर भी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगने लगी, जैसे जमशेदपुर जो है वो इसका एक प्रसिद्ध उदाहरण है। तो ये हम लोगों ने तीन नगर देखे। सबसे पहले कौन से?
प्राचीन नगर, मध्यकालीन नगर और हम लोगों ने देखा आधुनिक नगर। आधुनिक नगर खासकर यूरोपियों के आगमन के बाद आए। तो यूरोपियन के आगमन के बाद जिन नगरों का विकास हुआ वो किसी एक उद्देश्य के लिए नहीं हुआ, पर्यटन के लिए हुआ, उद्योग के लिए हुआ या अपनी राजधानी को उन्होंने शिफ्ट किया। तो ये बहुत सारे नगर वहां पर हमें देखने को मिलते हैं। अब बात आ जाती है आज़ादी के बाद की। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात अनेक प्रशासनिक केंद्रों जैसे चंडीगढ़, भुवनेश्वर, गांधीनगर, दिसपुर आदि और औद्योगिक केंद्रों जैसे दुर्गापुर, भिलाई, सिंदरी, बरौनी, ये केंद्र के रूप में विकसित हुए। अब देखिए हम लोगों ने प्राचीन नगर, मध्यकालीन और जब आधुनिक नगर देखे, अब स्वतंत्रता के बाद में क्या भाई, स्वतंत्रता के बाद में भी भारत में जो थे राज्य बने, तो राज्यों की राजधानी को जो था प्रशासनिक नगरों के रूप में विकसित किया गया, क्योंकि यहीं पर अधिकतर मंत्री, उनके मुख्यालय, अलग अलग विभागों के मुख्यालय, फिर आईएएस और अधिकारी जो थे वो इन राजधानियों पर बैठने लगे। तो इसे हम लोग क्या बोलने लगे, इसे हम लोग बोलने लगे प्रशासनिक केंद्र। क्या बोलने लगे? प्रशासनिक केंद्र। इसी तरीके से ये प्रशासनिक केंद्रों के बाद जो था अलग अलग जगह जो है इंडस्ट्रीज भी लगने लगी, जैसे दुर्गापुर, भिलाई, मान लो छत्तीसगढ़ में भिलाई में लगने लगी, सिंदरी की मैं बात करूं, बरौनी की बात करूं बिहार में, या फिर मैं सिंदरी झारखंड की बात करूं, तो यहां पर जो थे अलग अलग उद्योगों के रूप में जो थी वो नगर जो थे वो विकसित होने लगे। ये सभी नगर जो मैंने बताए हैं ना, ये सभी नगर किसी ना किसी उद्योगों के लिए ही फेमस हैं, आप लोगों को याद रखना है। कुछ पुराने नगर महानगरों के चारों ओर अनुषंगी नगरों के रूप में विकसित हुए, जैसे दिल्ली के चारों ओर गाजियाबाद, रोहतक और गुरुग्राम आदि। अब देखिए हुआ क्या, हुआ क्या कि कुछ महानगरों की अगर हम बात करें, जैसे कि मान लीजिए मैं दिल्ली की बात करता हूं, दिल्ली की अगर मैं बात करूं तो दिल्ली के आसपास भी ना कुछ छोटे छोटे नगर जो थे विकसित होने लगे, वो जुड़ने लगे आपस में। जैसे कि आप लोगों ने एनसीआर का नाम सुना होगा, क्या नाम था? एनसीआर। आप लोगों ने राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र हिंदी में ऐसे बोलते हैं, नेशनल कैपिटल रीजन। तो दिल्ली के आसपास के जो इलाके हैं, जैसे वो गाजियाबाद है या गुरुग्राम है या रोहतक है, वो जो इलाके थे वो दिल्ली से भी कनेक्ट होने लगे और उनका कनेक्शन आपस में भी हमें दिखाई देता है। तो बड़े बड़े महानगर, मेगा नगरों का कॉन्सेप्ट भी जो था वो हमें समझ में आने लगा। ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ते निवेश के साथ पूरे देश में बड़ी संख्या में मध्यम और छोटे नगरों का विकास हुआ। अब क्या हुआ कि पहले तो जो इन्वेस्टमेंट था वो सिर्फ नगरों में हुआ करता था, अब क्या है, अब क्या है कि नगरों में बहुत ज्यादा जो है कंजेस्टेड इलाके हो गए हैं, कंजेशन बहुत ज्यादा हो गया है, भीड़भाड़ बहुत ज्यादा हो गई है। तो सरकार प्रमोट कर रही है कि जो इन्वेस्टमेंट पहले नगरों में हुआ करता था अब वो इन्वेस्टमेंट जो है वो गाँव में देखने को मिले। प्रदूषण बहुत ज्यादा हो गया है, मैनेजमेंट जो मैनेज कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया है। अब जो है बड़ी संख्या में इन्वेस्टमेंट जो है वो कहाँ होने लगा है, वो मध्यम और छोटे नगरों में होने लगा है। तो ये पहले से थोड़ी सी विपरीत जो है चीजें आज के समय हमें दिखाई दे रही हैं। नगरीकरण के स्तर का माप कुल जनसंख्या में नगरीय जनसंख्या के प्रतिशत के रूप में किया जाता है। अगर हम भारत में नगरीकरण की स्थिति देखें कि भारत में कितने लोग या कितनी प्रतिशत आबादी जो है वो नगरों में रहती है, तो 2011 के अगर डेटा की हम लोग बात करें तो भारत में लगभग इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत जनसंख्या, भारत की लगभग इकतीस दशमलव एक छह प्रतिशत जो जनसंख्या है वो कहां पर रहती है, वो नगरों में रहती है।
जो विकसित देशों की तुलना में काफी कम है। अब देखिए 100 में से आप समझ लीजिए कि 31 लोग ही भारत में नगरों में रह रहे हैं और बाकी जनसंख्या ऑब्वियसली जस्ट ऑपोजिट कर दीजिए तो वो कहां पर रहेगी, वो गांव पे रहेगी। 20वीं शताब्दी के दौरान नगरीय जनसंख्या लगभग 11 गुनी बढ़ी है। 20वीं शताब्दी मतलब 1901 से उन्नीस सौ इक्यानवे की मैं बात करूं तो इस दौरान इन 100 सालों में जो जनसंख्या है जो नगरों में निवास करती है वो लगभग 11 गुना बढ़ी है। आगे हम लोग एक चार्ट भी देखेंगे जिसमें हर साल नगरों में जनसंख्या कितनी बढ़ी है वो आप लोगों को साफ साफ क्लियर हो जाएगा। नगरीय केंद्रों के विवर्धन और नए नगरों के आविर्भाव ने देश में नगरीय जनसंख्या की वृद्धि और नगरीकरण में सार्थक भूमिका निभाई है। तो अब क्या हुआ है, नगरीय केंद्रों के विवर्धन और नए नगरों के आविर्भाव ने अब क्या हुआ, धीरे धीरे जो है नए नगरों का विकास हो रहा है। पहले जो नगर थे वो बड़े बड़े नगर ही फेमस जो थे नगर हुआ करते थे, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता कोलकाता। तो अब जो है छोटे छोटे नगर अपनी सर्विसेज की वजह से बहुत ज्यादा फेमस हो गए हैं। तो नगरीय जनसंख्या में भी हमें वृद्धि देखने को मिल रही है, किंतु नगरीकरण की वृद्धि दर पिछले दो दशकों में धीमे हुई है। अब क्या है, धीरे धीरे हमें पता है कि सैचुरेशन आ रहा है। अब जो है हर गांव में, हर नगर में जो है सर्विसेज जो है ऑलमोस्ट पहुंच चुकी हैं। तो अब जो है नगरीकरण की स्पीड या ग्रोथ जिसको हम लोग बोलते हैं वो उतनी स्पीड या ग्रोथ जो है उतनी ज़्यादा नहीं है जो पिछले सालों में हमें दिखाई देती है। तो पिछले दो दशकों में अगर पिछले बीस सालों की अगर हमें बा, हम बात करें तो नगरीकरण की जो ग्रोथ है या वृद्धि जो है वो थोड़ी सी स्लो जो है वो रही है। तो यहाँ पर देख लीजिए, मैं एक चार्ट बता दे रहा हूँ आपको, उसमें जो है ग्रोथ रेट जो है वो बताई गई है कि पिछले जो है 100 सालों में किस तरीके से हमें नगरीय क्षेत्रों में ग्रोथ रेट हमें देखने को मिली है। तो यहाँ पर जो है नगरीय जनसंख्या की ग्रोथ रेट आप लोगों को बताई गई है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर पहले जहाँ पर देखिए thirty one percent, forty one percent, twenty six percent, thirty eight percent तक हमें ग्रोथ ग्रोथ रेट जो थी देखने को मिलती थी। अब जो है वो ग्रोथ रेट जो है वो दस की वृद्धि दर जिसे हम बोलते हैं वो थोड़ी सी कम हो गई है। लास्ट में आप देख सकते हैं थर्टी वन परसेंट और ऑलमोस्ट थर्टी वन परसेंट की ही ग्रोथ रेट रह गई है, जो चालीस अड़तीस तक हुआ करती थी। तो यहाँ पर ये चार्ट जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन डेटा आप लोगों को बताना ही पड़ता है जब अगर नगरीय जनसंख्या की ग्रोथ के बारे में अगर आप लोगों से कुछ पूछ लिया जाए तो। अब देखिए हेडिंग दी गई है कि नगरों का प्रकार्यात्मक वर्गीकरण। प्रकार्यात्मक का वर्गीकरण का मतलब होता है नगरों को अलग अलग कार्यों के आधार पर हम किस तरीके से बांट सकते हैं। अब तो केंद्रीय अथवा नोडीय स्थान की भूमिका के अतिरिक्त अनेक शहर और नगर विशेषीकृत सेवाओं का निष्पादन करते हैं। देखिए वो जो नगर जो केंद्र में हो, सेंटर में हो, या बहुत ज्यादा मान लीजिए एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट काम कर रहे हो, ऐसे नगरों को अगर हम छोड़ दें तो बहुत से नगर ऐसे होते हैं जो अपनी विशेष पहचान के लिए जो है वो जाने जाते हैं। ठीक है, तो कुछ शहरों और नगरों को कुछ निश्चित प्रकारों में विशेषता प्राप्त होती है। तो बहुत से नगर और बहुत से शहर ऐसे हैं जो स्पेशलाइज्ड काम के लिए जाने जा रहे हैं और उन्हें कुछ विशिष्ट क्रियाओं, उत्पादनों या फिर सेवाओं के लिए जाना जाता है। जैसे हो सकता है कि कोई शहर जो है वो उत्पादन, कोई प्रोडक्ट के लिए मान लो जाना जा रहा है, कोई शहर ऐसा है जो मान लीजिए कि भगवान की वजह से, धार्मिक नगरों की वजह से जाना जा रहा है। कुछ शहर ऐसे हैं जो मान लीजिए सर्विस सेक्टर की वजह से जाने जा रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए बेंगलोर की हम लोग बात करें तो आईटी सेक्टर की वजह से जो है बेंगलोर की जो है वो पहचान हमें देखने को मिलती है। या फिर हम उज्जैन की बात करें तो वो महाकालेश्वर मंदिर की वजह से हमें पहचान देखने को मिलती है। तो हर एक नगर की अपनी एक विशेषता होती है, फिर भी प्रत्येक नगर या शहर जिसको हम लोग बोल रहे हैं अनेक प्रकार करता है। तो ऐसा नहीं है लेकिन आज के समय में को, कि कोई एक नगर या शहर वो उसी के लिए जो है वो जाना जा रहा हो, क्योंकि हर एक नगर जो है आज के समय में बहुत ज्यादा काम जो है वो करने लगा है। प्रमुख अथवा विशेषीकृत प्रकार्यों के आधार पर भारतीय नगरों को मोटे तौर पर हम बहुत जो विभिन्न टाइप हैं उसमें विभाजित कर सकते हैं। तो अगर हम लोग ये देखें कि भारतीय नगरों को हम कितने टाइप में वर्गीकृत कर सकते हैं, तो यहाँ पर कुछ टाइप हैं मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं, जैसे कि प्रशासनिक नगर, औद्योगिक नगर, परिवहन नगर, वाणिज्यिक नगर, खनन नगर और गैरिसन नगर। आइए हम लोग एक बार देख लेते हैं कि ये क्या होता है। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं प्रशासनिक नगर किसको बोलेंगे। तो जहां से ऐसे नगरों से जहां से प्रशासनिक कार्य संपन्न हो रहा है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्रशासनिक नगर। आप ऐसे समझ सकते हैं कि हर एक प्रदेश की अपनी एक राजधानी है जहां से उसका प्रशासनिक कार्य संपन्न हो रहा है। हर एक प्रदेश या राज्य इसको हम लोग बोलते हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, वहां से जो है वो प्रशासनिक कार्य संपन्न हो रहा है। चंडीगढ़ जो है वो पंजाब हरियाणा की राजधानी है। नई दिल्ली तो भारत की राजधानी है ही। भोपाल मध्य प्रदेश बता चुका हूं। मेघालय की राजधानी शिलोंग है। गुवाहाटी हालांकि राजधानी नहीं है लेकिन जो है वहां से प्रशासनिक कार्य संपन्न होते हैं। इम्फाल मणिपुर की राजधानी है। श्रीनगर जो है वो मान लीजिए जम्मू कश्मीर का प्रशासनिक कार्य श्रीनगर से संपन्न हो रहा है। गांधीनगर गुजरात की कैपिटल है। जयपुर राजस्थान की कैपिटल है। चेन्नई तमिलनाडु की। तो हर एक राज्य की कैपिटल अगर आप लोगों को याद है ना, ये याद रखने की ट्रिक भी है, बस तीन चार आप कैपिटल लिखे आना, वो हो जाएंगे अपने प्रशासनिक नगर। नेक्स्ट जो नगर होते हैं वो होते हैं औद्योगिक या इंडस्ट्रियल नगर जिसको हम लोग बोलते हैं। तो औद्योगिक नगर मतलब जो उद्योग की वजह से फेमस है, जैसे मुंबई जो है वो सूती वस्त्र उद्योग के लिए फेमस है, बहुत सारे उद्योग है वैसे तो। सेलम और कोयम्बटूर जो तमिलनाडु में है वो उद्योग की वजह से फेमस है। मोदी नगर यूपी में अवस्थित है जो उद्योग की वजह से फेमस है। जमशेदपुर, हुगली, भिलाई, ये सब जो नगर हैं वो अपने अपने किसी ना किसी उद्योग की वजह से ही फेमस है, एक चीज याद रखिएगा। इसलिए इनको क्या बोला जा रहा है, इसलिए इनको बोला जा रहा है औद्योगिक नगर। अन्य जो नगर होते हैं परिवहन नगर। परिवहन नगर हम उसे ऐसे नगरों को बोलेंगे जहां से ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी बहुत अच्छी है। जैसे पुराने समय में जब हमारे देश में यूरोप आए थे, यूरोपीय आए थे, तो उन्होंने मान लीजिए कि एक पोर्ट था, मान लीजिए कांडला पोर्ट, वहां से अपना सामान जो है वो भर के जो है वो लंदन या यूरोप ले जाया करते थे। आज के समय में वहां तो जाता ही है, देश के आंतरिक इलाकों में भी सामान जाता है। तो अगर आंतरिक इलाकों में भी सामान जाता है तो ऑब्वियसली वो जो है शिप्स की मदद से भी जाएगा और मान लीजिए रोड की मदद से भी जाएगा, तो उसको हम लोग बोलेंगे कि परिवहन नगर। आज के समय में कांडला की हम लोग बात करें, कोच्चि की बात करें, कोझिकोड की बात करें, विशाखापट्टनम की बात करें, ये सब अपनी आंतरिक परिवहन की धुरियां हैं या बाह्य परिवहन की धुरियां हैं। और आंतरिक परिवहन की हम लोग बात करें तो धुलिया, मुगल सराय, इटारसी, कटनी, ये सब जो स्टेशन है यहाँ से आंतरिक परिवहन होता है। जैसे कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा स्टेशन है, हम लोग बात करें इटारसी जो है, यहाँ से सामान जो है बहुत ज़्यादा डिलीवर होता है। कटनी भी मध्य प्रदेश में है, मुगल सराय यूपी जो है वहाँ पर जो है सामान जो होता है डिलीवर होता है मालगाड़ियों के माध्यम से। तो ये आंतरिक क्षेत्रों में सामान डिलीवर करने के लिए ये वाले जो है परिवहन नगर विकसित हो गए हैं, और बाहर क्षेत्रों में या बाहर देशों में सामान डिलीवर करने के लिए ये जो नगर है वो विकसित हो गए हैं, तो इसे हम लोग बोलते हैं परिवहन नगर।
नेक्स्ट जो नगर है वो है वाणिज्यिक नगर। व्यापार और वाणिज्य के दृष्टिकोण से जो नगर फेमस है उसे हम क्या बोलेंगे? वाणिज्यिक नगर। तो व्यापार और वाणिज्य में विशिष्टता प्राप्त नगरों और शहरों को इस वर्ग में रखा जाता है। खासकर इसमें कौन से नगर आ सकते हैं? इसमें आ सकते हैं कोलकाता, सहारनपुर, सतना, ये सब जो नगर हैं वो कौन से नगर हैं? वो वाणिज्यिक नगरों के रूप में फेमस है। जैसे कोलकाता जो है वो मान लीजिए सूती वस्त्र उद्योगों के लिए फेमस है, या फिर मछली जो पालन है, मछली मछलियां सप्लाई होती हैं कोलकाता से। सहारनपुर लकड़ियों के लिए फेमस है, सोफा या सहारनपुर के बेड, लकड़ी बहुत ज्यादा फेमस है। सतना मध्य प्रदेश में अवस्थित है जो एक वाणिज्यिक नगर है, जो अपने चूना पत्थर उद्योगों के लिए फेमस है। तो कोलकाता, सहारनपुर, सतना, ये सब जो नगर हैं वो वाणिज्यिक नगरों के रूप में फेमस है। मैंने आप लोगों को बता दिया कि आज के समय कोई एक नगर किसी एक चीज के लिए फेमस नहीं है, किंतु आप लोगों को उदाहरण एग्जामिनर को बताने के लिए याद रखना है, कोई ना कोई उदाहरण आप लोगों को दो या तीन हर नगरों के आप लोगों को पता होने चाहिए। तो हम लोगों ने परिवहन नगर देख लिया, वाणिज्यिक नगर देख लिया, अब देखते हैं खनन नगर। तो आप लोगों को पता है कि भारत में अनेक तरीके के खनिज भंडार या खनिजों का भंडार जो है वो पाया जाता है। तो जहां से कोयला निकलता है, मान लीजिए रानीगंज एक जगह है, कोयला निकल रहा है, तो ऑब्वियसली ऐसा तो है नहीं ना कि लोग कोयला निकालने के लिए वहां आएंगे फिर चले जाएंगे, भाई वो अपने आप में एक नगर जो है वो विकसित हो जाएगा। तो ये नगर जो है वो खनिज समृद्ध क्षेत्रों के रूप में विकसित हुए हैं, जैसे रानीगंज हो गया, झारिया झारखंड में अवस्थित है, डिगबोई असम में है, इसी तरीके से अंकलेश्वर सिंगरौली, अंकलेश्वर गुजरात में है, सिंगरौली मध्य प्रदेश में है। ये जो नगर है वो खनिज संसाधनों से संपन्न है और यहाँ पर खनिज नगरों के रूप में इनकी पहचान पूरे देश में आज हो चुकी है। नेक्स्ट जो नगर है वो है गैरिसन नगर, जिसे हम छावनी नगर बोलते हैं, जहां पर सेना का या तो कोई हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, या फिर कोई स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर ये सभी जो नगर है अवस्थित है। इन नगरों का उदय गैरिसन नगरों के रूप में हुआ हुआ है। जैसे कि हम अंबाला की बात करें, अंबाला हरियाणा में है, जालंधर की बात करें, महू महू की बात करें, बबीना की बात करें, उधमपुर की बात करें। अब जगह कौन कौन सी है ये लोग, अंबाला मान लीजिए हरियाणा में है, मान के लीजिए है ही, जालंधर जो है वो पंजाब में है, महू मध्य प्रदेश में है, बबीना जो है वो उत्तर प्रदेश में है, महू मध्य प्रदेश में है, बबीना उत्तर प्रदेश में है, उधमपुर जो है वो जम्मू कश्मीर में है। तो ये जो नगर है जो सेना के मुख्यालय के रूप में या जहां स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वो गैरिसन नगर या छावनी नगर के रूप में विकसित हो गए। धार्मिक और सांस्कृतिक नगरों की बात करूं तो कुछ नगर जो हैं अपनी धार्मिक और सांस्कृतिक पहचान के लिए भी आज बहुत ज्यादा फेमस हैं। जैसे कि मैं बात करता हूं वाराणसी की, तो वाराणसी फेमस है काशी विश्वनाथ टेम्पल की वजह से, मथुरा फेमस है भगवान कृष्ण की जन्मभूमि, अमृतसर हमें पता है गोल्डन टेम्पल अवस्थित है। तो ये सभी जो नगर दिए गए हैं वो किसी ना किसी धर्म की एक धार्मिक पहचान के रूप में वर्षों से जो है अपनी पहचान आज भी कायम रखे हुए हैं और बहुत ज्यादा फेमस हैं। इनको हम लोग कैटेगराइज किस कैटेगरी में करेंगे करेंगे धार्मिक और सांस्कृतिक नगरों के रूप में।
रिलीजियस एंड कल्चरल जो नगर हैं। शैक्षणिक नगर की अगर मैं बात करूं तो शैक्षणिक नगर हम लोग देखें तो जिन नगरों में आज शिक्षा की सुविधाएं बहुत अच्छी हैं या जहां पर कॉलेजेस बहुत अच्छे हैं तो उसको हम लोग कौन से नगर बोलेंगे, उसे बोला जाएगा शैक्षणिक नगर। तो मुख्य परिसर नगरों में कुछ नगर शिक्षा केंद्रों के रूप में विकसित हुए हैं। जैसे हम लोग बात करें रुड़की, तो रुड़की जो है आप लोगों ने देखा होगा आईआईटी रुड़की बहुत ज्यादा फेमस है। वाराणसी की हम लोग बात करें, बीएचयू की हम लोग बात करें, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आप लोगों ने सुना होगा। तो ये जो नगर हैं वो किस लिए फेमस हैं, ये फेमस है अपनी शैक्षणिक सुविधाओं की वजह से। रुड़की, बनारसी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी है, बिट्स पिलानी का आप लोगों ने नाम सुना होगा। ये सब जो नगर हैं वो शैक्षणिक सुविधाओं की वजह से फेमस है। आप लोग याद रखिएगा, मैं फिर बता रहा हूं, उदाहरण आप लोगों को याद रखना है। आप लोग ऐसा नहीं रख सकते कि एक ही मान लीजिए शहर है वो आप लोगों ने हर जगह मान लीजिए चिपका दिया, ऐसा नहीं होगा। अब मैं बात करता हूं पर्यटन नगर। भारत में कुछ नगर ऐसे हैं जो पर्यटन के दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पर हर साल पर्यटक लाखों की संख्या में जाते हैं, जैसे कि नैनीताल, मसूरी, शिमला, पचमढ़ी, जोधपुर, जैसलमेर। ये जो नगर हैं वो पर्यटन के दृष्टिकोण से बहुत ज्यादा फेमस है। उडगमंडलम, ऊटी। देखिए मैंने आप लोगों से एक बार पूछा था कि उडगमंडलम या ऊटी कहां पर है, आप लोगों को बताना है, तो बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर अभी भी नहीं दिया है। चलिए मुझे बताइए उडगमंडलम या ऊटी कहां पर है। माउंट आबू कुछ पर्यटन स्थल जो है वो बहुत ज्यादा फेमस है। नगर अपने प्रकार्यों में स्थिर नहीं है। जी देखिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है कि नगर अपने प्रकार्यों में स्थिर नहीं है। नगर अपने प्रकार्यों में मतलब जो नगर आज के समय कार्य करते हैं ना, वो कोई जरूरी नहीं है कि एक नगर जो है वो एक ही कार्य कर रहा हो। वर्तमान में एक नगर विभिन्न कारणों से फेमस हो सकता है। जैसे कि मैं बात करूं मान लीजिए शिमला की मैं बात करूं तो शिमला जो है आज पर्यटन नगर के रूप में फेमस है और वहां पर मान लीजिए कॉलेज भी बहुत अच्छे हैं। या नैनीताल की, मसूरी की मैं बात करूं तो मसूरी जो है वो पर्यटन नगर के रूप में भी फेमस है और आईएएस की ट्रेनिंग भी जो होती है वो मसूरी में होती है। तो बहुत से नगर बहुत सारी चीजों की वजह से जो है आज के समय फेमस हो चुके हैं। उनकी गतिशील स्वभाव के कारण प्रकार्यों में भी परिवर्तन हो जाता है। तो आज के समय एक नगर कोई एक काम कर रहा हो ऐसा जरूरी नहीं है, वो मल्टीपल काम जो है एक नगर कर रहा है। विशेषीकृत नगर भी महानगर बनने पर बहुप्रकारात्मक बन जाता है, मतलब ऐसा नगर जो विशेष काम के लिए फेमस हो, लेकिन जैसे ही वो महानगर बन जाता है, जैसे कि मैं बात करूं मुंबई, मुंबई फेमस था पहले मान लीजिए कॉटन इंडस्ट्रीज के लिए, लेकिन आज के समय मुंबई एक महानगर बन गया है। तो क्या एक ही चीज है वहां पर? वहां पर भी बहुत सारी चीजें जो है उपलब्ध हो चुकी हैं। तो मुंबई आज मल्टीपल जो हब है सेवाओं का वो बन चुका है, ठीक है। तो विशेषीकृत नगर भी महानगर बनने पर बहुप्रकारात्मक प्रकार्यात्मक बन जाते हैं। उनमें उद्योग, व्यवसाय, प्रशासन, परिवहन इत्यादि महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो उन नगरों में क्या होता है, या तो उद्योग व्यवसाय स्थापित हो जाते हैं, प्रशासन वहां पर प्रशासनिक नगरों के रूप में, जैसे मुंबई जो है महाराष्ट्र की राजधानी भी है, या परिवहन नगर भी बन जाते हैं, मुंबई का पोर्ट भी जो है फेमस है कि नहीं है, तो इत्यादि महत्वपूर्ण हो जाते हैं। प्रकार इतने अंतर्ग्रंथित होते हैं, मतलब आपस में इतने ज्यादा जुड़े होते हैं ये सभी काम कि नगर को किसी विशेष प्रकार में वर्गीकृत किया ही नहीं जा सकता। ठीक है, तो नगर जो होते हैं आज के समय कोई एक काम नहीं कर रहे होते हैं, वो मल्टीपल काम जो है कर रहे होते हैं। इसलिए जो विशेषीकृत काम या हम लोग बोल सकते हैं बहुप्रकार्यात्मक जो नगर है वो आज के समय विकसित हो जाते हैं। एक चीज और है आप लोगों को याद रखना है, स्मार्ट सिटीज के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा कि स्मार्ट सिटीज क्या होती हैं। बेसिकली क्या है, हमें पता है कि नगरों में आज आधारभूत सुविधाओं की बहुत ज्यादा कमी है, तो आधारभूत सुविधाओं का बेहतर क्रियान्वयन हो सके या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, यदि हम आधारभूत सुविधाएं वहां पर बहुत अच्छी मुहैया हो सकें, जैसे रोड अच्छी हो, नाली बहुत अच्छी हो, बिजली की सुविधाएं बहुत अच्छी हो, ट्रांसपोर्टेशन या परिवहन जो हो बहुत अच्छा हो, तो ऐसे नगरों को हम लोग बोलते हैं स्मार्ट सिटीज़। भारत में स्मार्ट सिटीज़ डेवलप हो रही हैं, धीरे धीरे उनमें काम हो रहा है। जहां पर परिवहन के लिए मान लीजिए मेट्रो बहुत अच्छी हो रही है, सड़कें बहुत अच्छी, सड़कों का जाल बहुत अच्छा बिछाया जा रहा हो, तो ऐसे नगरों के बारे में आप पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि स्मार्ट सिटीज़ क्या होती हैं। इस तरीके से हम लोगों ने जो है complete chapter revision यहाँ पर जो है देख लिया है। आप लोगों की डिमांड हमेशा से होती है कि सर एक ही वीडियो में जो है सारी बातें हमें बता दीजिए ताकि एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाए। तो Magnet Brains आपकी इसी सुविधा का जो है वो विशेष ध्यान रखता है। बहुत अच्छे से हम लोगों ने ये वीडियो बनाई है, बहुत मेहनत से बनाई है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को तुरंत अभी लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और फिर भी कोई डाउट रह गया हो मान लीजिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसी तरीके से सीबीएसई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board में हम आपके लिए क्लासेस लेकर आते हैं। वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी आप लोगों के लिए चल रही हैं। www.magnetbrains.com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है जिसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। ठीक है, तो डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को भी फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, बस इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की इस वीडियो को लाइक करिए तुरंत, अभी भी जिन लोगों ने लाइक नहीं किया है तुरंत उनको लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। ठीक है, ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर चेक कर सकते हैं, वहां पर आप लोगों को एक्सेस मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.